हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग SEXUAL REPRODUCTION FLOWERING PLANT, एक शॉट में कंप्लीट करेंगे और मैं इसको एनसीईआरटी से बताऊंगा क्योंकि इस चैप्टर से बाहर से आता नहीं है बेटा, तो प्रॉपरली एनसीईआरटी कवर करेंगे। तो आप एनसीईआरटी साथ लेके बैठे या एनसीईआरटी के बाद रीड करें, और मैं कोशिश करूंगा कि चैप्टर को बहुत कंसाइज करके बताऊं ताकि आप कम समय में चैप्टर को कंप्लीट कर सके। दूसरा, आप इसके साथ क्या करने वाले हैं बेटा, अपने प्रीवियस ईयर लगाकर देखिएगा, आपको सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। और इसके साथ एक चीज और ध्यान रखनी है कि ये चैप्टर बेटा एनसीईआरटी की कुछ डीप लाइनें पूछता है, तो प्लीज एनसीईआरटी प्रॉपरली पढ़ना आप। तो स्टार्ट कर लेते हैं लेक्चर को। सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस। तो अगर मैं बात करता हूं नंबर ऑफ क्वेश्चंस की, तो बेटा एक टाइम था चार क्वेश्चन आते थे इस चैप्टर से, अभी मैं तीन से चार लिख सकता हूं, है ना, दो तो मिनिमम आते हैं पर तीन से चार क्वेश्चन इस चैप्टर से बन जाते हैं हमारे पास, ठीक है। अच्छा, लिंक चैप्टर जो है मेरे पास, एक तो मॉर्फोलॉजी वाला चैप्टर है जो इससे थोड़ा सा लिंक है, और उसके अलावा बेटा आप लोग क्या कर सकते हो, आ, इसमें मॉर्फोलॉजी वाला चैप्टर थोड़ा सा इससे लिंक हो जाता है। प्लांट किंगडम को हम लिंक कर सकते हैं इससे, है ना। प्लांट किंगडम में हमने आ, किस तरीके से रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ा बाकी ग्रुप के, उससे लिंक कर सकते हैं, बेसिकली जिम्नोस्पर्म को, ठीक है, क्लियर है। तो ये कुछ लिंक चैप्टर है और माइटोसिस मियोसिस की नॉलेज होनी चाहिए आपको ये चैप्टर पढ़ने के लिए। आ, तो स्टार्ट करते हैं बेटा चैप्टर में। सबसे पहले देखो, मैं मैं एक चीज आपको क्लियर बताता हूँ। चैप्टर हम पढ़ रहे हैं SEXUAL REPRODUCTION FLOWERING PLANT। जब हम फ्लावरिंग प्लांट की बात करते हैं तो फ्लावरिंग प्लांट का क्लियरली मतलब है एंजियोस्पर्म, ठीक है। एंजियोस्पर्म में Main Plant Body sporophyte होती है। तो अगर मैं आपको क्लियरली बताऊं कि एंजियोस्पर्म में Main Plant Body sporophyte है। स्पोरोफाइट हमारे पास क्या है, Main Plant Body है। आपको बात समझ में आ रही है? Main Plant Body हमारे पास क्या हो गई, स्पोरोफाइट हो गई, ठीक है, क्लियर हो गई बात। दूसरी चीज क्या हो गई बेटा हमारे पास, Main Plant Body हमारे पास स्पोरोफाइट हो गई। अगर आपको ये बात समझ आई है कि मेन प्लांट हमारे पास स्पोरोफाइट है, तो इसके आगे का एक डिस्कशन करते हैं। देखो ध्यान से, हम ये कहते हैं बेटा उस स्पोरोफाइट में हमारे पास एक स्ट्रक्चर डेवलप करता है फ्लावर, और फ्लावर कैसे डेवलप करता है एनसीईआरटी से पहली लाइन, हमारे पास हार्मोनल चेंज होते हैं, उस हार्मोनल चेंज की वजह से हार्मोनल चेंज होते हैं, उससे हमारे पास फिर मॉर्फोलॉजिकल चेंज आता है, है ना। हमारे पास फ्लावर्स डेवलप करते हैं और फिर हम उस फ्लावर्स में SEXUAL REPRODUCTION पढ़ेंगे। तो हमने यहाँ पर क्लियर किया है hormonal change then morphological change, clear हो गई बात। अब हम डिस्कस कर रहे हैं इसके स्टेप्स, है ना। अगर हम बात करते हैं कि Main Plant Body एंजियोस्पर्म है, ठीक है, Main Plant Body क्या है, एंजियोस्पर्म, जिसमें स्पोरोफाइट है हमारे पास Main Plant Body, क्लियर हो गई बात, ठीक है। और हार्मोनल चेंज हमारे पास होते हैं, ठीक है। अब आगे की बात करते हैं बेटा, आगे नेक्स्ट है हमारे पास आ, तीन तरह के चेंजेस की हम बात करेंगे, pre fertilization change, Fertilisation और पोस्ट Fertilisation चेंज। जैसे चैप्टर मूव करेगा, कैसे मूव करेगा? प्री Fertilisation चेंज, Fertilisation और post fertilisation. Pre fertilisation changes में हम मेल और फीमेल स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, उनके अंदर कैसे गैमेट बन रहा है वो पढ़ेंगे, और हम Pollination का टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद Fertilisation पढ़ेंगे और Fertilisation के बाद हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे एम्ब्रियो और Endosperm Development होता है, Seed और Fruit की डेवलपमेंट कैसे होती है, इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो चलिए मूव करते हैं फटाफट से एक एक टॉपिक पर जल्दी जल्दी से। सबसे पहले हमारे पास ये फ्लावर है। आपको पता है बेटा फ्लावर में इसे हम थैलेमस कहते हैं। This region is thalamus, this is pedicel, इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? पेडिसल बोलते हैं। अब आप देखो ये मेरे पास सेपल है और ये मेरे पास पेटल है, तो इनको हम बोलते हैं असेसरी। असेसरी मतलब ये जरूरी ऑर्गन नहीं है। और ये मेरे पास पिस्टिल है और ये मेरे पास स्टेमन है, इन्हें असेंशियल ऑर्गन कहते हैं, असेंशियल वर्ल कहते हैं। वर्ल मतलब सर्कल में होते हैं, तो इन्हें हम असेंशियल वर्ल कहते हैं। तो अभी हम इनकी डिटेल पढ़ने वाले हैं बेटा, हम ना किसके बारे में पढ़ेंगे? असेंशियल वर्ल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, बिल्कुल क्लियर हो गया। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले स्टेमन से, जहां से क्वेश्चन आपके सबसे ज्यादा आते हैं। तो हम क्या करते हैं बेटा, इस स्ट्रक्चर को ध्यान दो, इस स्ट्रक्चर को हम स्टेमन कह रहे हैं, है ना। इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोल रहे हैं? स्टेमन कह रहे हैं। तो सिंगल तो हमारे पास ये एंथर है, ठीक है, ये फिलामेंट है, इस सिंगल को हम स्टेमन कहते हैं। और आपने पढ़ा है मॉर्फोलॉजी में वर्ल ऑफ स्टेमन को हम क्या बोलते हैं बेटा? वर्ल ऑफ स्टेमन को हम क्या बोलते हैं? एंड्रोशियम बोलते हैं। ये चीज आपने पढ़ी है। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, इसके बारे में डिटेल देखेंगे। ध्यान से देखो जो मैं बताने वाला हूं। देखो आपको क्या क्या पढ़ना है। ये जो फिलामेंट मैंने बनाया है, इस फिलामेंट का ये प्रॉक्सिमल एंड है, और ये जो प्रॉक्सिमल एंड है वो किस पर अटैच होगा? अटैच ऑन थैलेमस। किस पर अटैच होगा? थैलेमस पर अटैच होगा, ठीक है, या पेटल पर अटैच होगा। दूसरा, ये फिलामेंट जो है बेटा थिन है, थिन मतलब पतला है, स्लेंडर धागे जैसा मतलब है, ठीक है, स्लेंडर होता है। और इसकी लेंथ क्या होती है, अलग अलग फ्लावर्स में अलग, मतलब कम ज्यादा हो सकती है, तो लेंथ जो होगी वो वेरिएबल हो सकती है, लेंथ कैन बी वेरिएबल। तो इससे जो क्वेश्चन आएगा बेटा, प्रॉक्सिमल एंड वाला क्वेश्चन आया था शायद 2017 के पेपर में कि प्रॉक्सिमल एंड कहां अटैच होता है, ठीक है। अब हम बात करेंगे इस पे एंथर की, ठीक है। तो जो एंथर हम बनाते हैं, ये दिस इज एंथर, आपको पता है एंथर है ये। तो एंथर जो मेरे पास, अगर आप ध्यान से देखें, एक तरीके का बाइलोब स्ट्रक्चर होता है।
कैसा स्ट्रक्चर होता है? बाइलोब स्ट्रक्चर होता है। तो आपको क्या क्या याद करना है? फिलामेंट याद करना है बेटा, और एंथर है। फिलामेंट में मेरे पास प्रॉक्सिमल और डिस्टल एंड होता है, तो this end is known as proximal. इस प्रॉक्सिमल एंड कहां अटैच होता है? थैलेमस और पेटल पे। इस वाले को डिस्टल एंड कहते हैं, वो एंथर पे अटैच होता है। और अब हम एंथर की डिटेल पढ़ेंगे जो मेन है, क्योंकि गैमेट्स इसी में बनेंगे। तो मेरे पास एक टिपिकल एंथर जो है बेटा, आपके लिए क्या क्या पॉइंट ध्यान रखना है। देखो एंथर मेरे पास क्या होता है? बाई लोब स्ट्रक्चर होता है। बाई लोब का मतलब उसमें दो लोब होते हैं, एक लोब ये रहा और एक लोब ये है। इस तरीके से दो लोब होते हैं एंथर में, ठीक है। तो मैंने एक लोब ये बना दिया, एक लोब ये बना दिया। अब यहां पर मेरे पास एक लाइन देखो, ये लोब है बेटा, this is lobe second and this is lobe one. ये ऐसे मैंने देखो इस एंथर को मैंने ऊपर से देखा है तो यहां लोब वन है, यहां लोब टू है, ये दो लोब हो गए। हर एक लोब में कुछ लेयर्स होती हैं कॉर्नर पे जिन्हें हम थीका कहते हैं। तो मेरे पास एक एंथर में, एक एंथर में कितने लोब हैं? दो लोब हैं। एक लोब में हमारे पास दो थीका हम लोग दिखा रहे होते हैं, मतलब थीका मतलब हम लोग कॉर्नर्स पे कुछ लेयर बोलते हैं, उसको हम थीका कह रहे होते हैं, ठीक है। तो एक लोब में हमने दो थीका बोल दिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या देखते हैं बेटा, एक लाइन होती है, ध्यान से सुनो, देखो एक लाइन है, इस लाइन को कहते हैं longitudinal groove. Longitudinal groove, longitudinal groove का मतलब आपने बेटा ये चीज तो पढ़ी है ना, लॉन्गिट्यूडनल ऐसे होता है, तो वो लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव यहां भी दिखेगा आपको। वो किसको सेपरेट करता है? इस थीका को, इस थीका को इस थीका से सेपरेट करता है। तो longitudinal groove separate two theca, separate करता है किसको? टू थीका को। तो आपने क्या पढ़ा बेटा, आपने पढ़ा कि एक टिपिकल एंथर में दो लोब होते हैं, हर एक लोब में दो थीका है, तो टोटल चार थीका हो गए। पर हम नॉर्मली ऐसे लिखते हैं बाई लोब्ड, बाई लोब्ड और डाईथीकस लिखते हैं। डाईथीकस का मतलब दो थीका पर लोब होता है, डाईथीकस होता है। अब ये मैंने बेटा एक टिपिकल एंथर के बारे में बताया है आपको, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, जब एंथर को ऑब्जर्व करते हैं, ध्यान से सुनेंगे, जब हम एंथर को ऑब्जर्व करते हैं तो मेरे पास स्टेजेस होती हैं, ध्यान से सुनना बेटा, मेरे पास क्या होती हैं, स्टेजेस होती हैं एंथर की। पर आपको एक चीज समझ में आ गई कि हर एक एंथर में ऐसे दो लोब होंगे, एक लोब ये, एक लोब ये, और हर एक में थीका होगा दो दो ऐसे, ठीक है। और एक लॉन्गिट्यूडनल ग्रूव है ये जो दो दो थीका को सेपरेट कर रही है, ये लाइन डायरेक्ट आ सकती है एनसीईआरटी से। दूसरा मेरे पास क्या है बेटा, स्टेजेस होती हैं। स्टेजेस का मतलब क्या होता है कि जब एंथर यंग होता है, मान लो ये यंग एंथर है, तो ये यंग एंथर होगा और उसके बाद वो मैच्योर एंथर में कन्वर्ट हो जाएगा। This is mature anther. तो मुझे क्या देखना है कि यंग और मैच्योर एंथर में कौन-कौन से टिश्यू होते हैं।
यंग एंथर में कौन सा टिश्यू होता है, मैच्योर एंथर में कौन सा टिश्यू होता है, इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है। एनसीईआरटी ने बोला है कि यार देखो टिश्यूज अलग अलग होते हैं यंग और मैच्योर एंथर में। यंग एंथर में क्या होता है, मेरे पास यहां पर चार कॉर्नर्स होते हैं जिन्हें चार माइक्रोस्पोरेंजिया कहते हैं। तो ये मेरे पास क्या है, टिश्यू है किसके, यंग एंथर के, टिश्यू ऑफ यंग एंथर है। अब यंग एंथर में मेरे पास क्या क्या है आप देख लो। ईच कॉर्नर पर, ईच कॉर्नर पर हमारे पास माइक्रोस्पोरेंजिया है, इसीलिए यंग एंथर को हम टेट्रास्पोरेंजिएट भी बोलते हैं। टेट्रास्पोरेंजिएट का मतलब हमारे पास चार लेयर्स वाला होता है। टेट्रास्पोरेंजिएट मतलब चार स्पोरेंजिया है, माइक्रोस्पोरेंजिया। जैसे आपने कभी जिम्नोस्पर्म याद से ध्यान से पढ़ा हो तो जिम्नोस्पर्म में हमारे पास माइक्रोस्पोरेंजिया होते थे, ऐसे ही यंग एंथर में चार माइक्रोस्पोरेंजिया हैं ये, ठीक है। आप देखो इसमें कौन कौन सी लेयर है, ध्यान से देखना, फोकस करके देखो बेटा। देखो टोटल मेरे पास सबसे बाहर वाली लेयर को मैं एपिडर्मिस कहता हूं, है ना। एपिडर्मिस पैरेन्काइमा नॉर्मल सेल्स होते हैं। उसके बाद थोड़े बड़े साइज के सेल्स होते हैं जिसे एंडोथीशियम कहता हूं मैं, एंडोथीशियम, ठीक है, उसे मैं क्या बोलता हूं, एंडोथीशियम। उसके बाद जो सेल्स होते हैं वो मिडल लेयर है, वो मेरे पास क्या है, मिडल लेयर। और फिर मेरे पास क्या हो गया यहां पर, यहां पर मेरे पास क्या हो गया, टेपेटम हो गया। दिस लेयर इज टेपेटम, ये इसके अंदर मेरे पास लेयर है टेपेटम, ठीक है। अच्छा, आपको एक चीज समझनी है कि ये एक जो स्ट्रक्चर बना मेरे पास, दिस स्ट्रक्चर इज माइक्रोस्पोरेंजिया, ये एक माइक्रोस्पोरेंजिया, इसमें ये चार लेयर है। इसमें से क्या है बेटा, एपिडर्मिस और एंडोथीशियम कॉमन है, देख रहे हो, चारों में एपिडर्मिस प्लस एंडोथीशियम कॉमन है, ये एक तरीके की कॉमन लेयर है। अच्छा, हमारे पास यहां पर अंदर डिप्लॉइड सेल्स हैं जो मियोसिस कर सकते हैं, इन्हें हम स्पोरोजिनस टिश्यू कहते हैं। स्पोरोजिनस टिश्यू याद रखो, ये डिप्लॉइड सेल्स होते हैं जिनकी मियोसिस से मेरे पास स्पोर बन सकते हैं, मियोसिस करा सकते हैं। तो <coughs> आपने टोटल समझा, चार माइक्रोस्पोरेंजिया है हमारे पास। यहां पर जो कनेक्टिव्स होते हैं बेटा, ये कनेक्टिव्स क्या होते हैं मैं आपको दिखाता हूं एक बार, कनेक्टिव्स कैसे बनते हैं। देखो इधर मेरे पास ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये इसका फिलामेंट ये ऊपर तक गया होता है पूरा, तो यहां पर वो कनेक्टिव की फॉर्म में दिखेगा फिलामेंट, क्लियर है। तो मेरे पास यहां कनेक्टिव्स होते हैं, तो मैंने ये चार लेयर बना दी। सबसे बाहर मैंने क्या बना दिया बेटा, epidermis, endothecium, middle layer, tapetum, ठीक है। और मैंने यहां पर क्या बना दिया बेटा, कनेक्टिव्स दिखा दिया आपको। और ये टोटल कितने माइक्रोस्पोरेंजिया है, चार। ये यंग एंथर है।
यंग एंथर में पॉलन ग्रेन नहीं होता, ठीक है। अब जब मैं इसका मैच्योर एंथर बनाता हूं तो मुझे एनसीईआरटी ये डायग्राम दिखाती है। देखो अगर आप ध्यान से देखोगे एनसीईआरटी में ये दो डायग्राम है, ठीक है। एक यंग एंथर का है, ये ये यंग एंथर का है, और ये वाला जो डायग्राम है बेटा ये मैच्योर एंथर का है। अगर आप दोनों डायग्राम को कंपेयर करो, दोनों डायग्राम को कंपेयर करो तो मैच्योर एंथर में मेरे पास मिडल लेयर और टेपिटम नहीं है। मैच्योर एंथर का डायग्राम अगर आप कंपेयर करोगे तो मिडल लेयर, अपनी एनसीईआरटी में देखना बेटा, मिडल लेयर और टेपिटम नहीं होती, वो यूज हो जाती है। वो क्या हो जाती है? यूज्ड अप हो जाती है। दूसरी चीज क्या है, आपको यहां अंदर स्पोरोजिनस टिश्यू दिखेंगे। अंदर कौन से सेल्स हैं? स्पोरोजिनस टिश्यू। और यहां स्पोरोजिनस टिश्यू ना होकर मियोसिस से मेरे पास पॉलन ग्रेन बन गए होते हैं, तो यहां मेरे पास पॉलन ग्रेन होते हैं। तो आपको क्या आना चाहिए, एक डिफरेंस आना चाहिए यंग और मैच्योर एंथर में। मतलब अगर आपको मैं कहूं कि यंग और मैच्योर एंथर में आपको एक डिफरेंस पता होना चाहिए। तो यंग एंथर क्या होता है याद रखो बेटा, यंग एंथर में फोर माइक्रोस्पोरेंजिया होते हैं। कितने माइक्रोस्पोरेंजिया होते हैं? फोर। हमारे पास इसमें हम क्या लिखते हैं बेटा, मैच्योर एंथर में दो पॉलन सैक लिखते हैं। मतलब जहां माइक्रोस्पोरेंजिया होते हैं वहां पॉलन सैक आ जाते हैं, पर एक लोब में एक पॉलन सैक आ जाता है। इसमें मेरे पास स्पोरोजिनस टिश्यू है। क्या है? स्पोरोजिनस टिश्यू, जिसमें अभी मियोसिस नहीं हुई है। इसमें मेरे पास क्या है बेटा, पॉलन ग्रेन है। इसमें हमारे पास क्या होता है, पॉलन ग्रेन प्रेजेंट है मैच्योर एंथर में, ठीक है। यंग एंथर में बेटा ऑल फोर लेयर्स होती हैं, चारों लेयर्स इंटैक्ट है, ऑल फोर लेयर्स हमारे पास इंटैक्ट हैं। कौन सी चार लेयर? मैं लिखूंगा एपिडर्मिस, ठीक है, एंडोथीशियम, ध्यान रखना बेटा इसे, टेपेटम, और उससे पहले मेरे पास मिडल लेयर। लेकिन इसमें सिर्फ क्या होती है बेटा, इसमें सिर्फ एपिडर्मिस और एंडोथीशियम होती है। एपिडर्मिस और क्या होगी, एंडोथीशियम, यही दो लेयर होंगी बेटा। आपको समझ आ रहा है ये चीज? तो यंग और मैच्योर एंथर का एक डिफरेंस आपके दिमाग में बैठना चाहिए, है ना, तभी आप चीजों को समझ पाओगे कि यंग एंथर क्या होता है, मैच्योर एंथर क्या होता है, एक डिफरेंस आपके दिमाग में होना चाहिए। अच्छा, अगर मैं लेयर वाइज अगर आपको बताऊं, रोल बताऊं, तो एनसीईआरटी ने बोला है कि एपिडर्मिस, एंडोथीशियम, मिडल लेयर, ठीक है, ये तीनों लेयर जो हैं ये किसमें हेल्प करती हैं? ये तीनों लेयर का काम होता है प्रोटेक्शन और डिहाइसेंस। क्या काम होता है? Protection plus dehiscence. डिहाइसेंस का मतलब होता है एंथर का खुलना, और पोलन रिलीज करना, डिहाइसेंस टू रिलीज पोलन। तो पोलन रिलीज करने का काम किसका होता है मेरे पास, किसका है बेटा? यंग एंथर का है। टेपिटम क्या करता है, ध्यान से सुनो, टेपिटम, टेपिटम क्या करता है भाई, टेपिटम ध्यान से सुनेंगे, टेपिटम क्या करेगा मेरे पास, टेपिटम क्या करता है, हाँ टेपिटम हमारे पास क्या करता है बेटा, टेपिटम एक तरीके से प्रोवाइड करता है नरिशमेंट। अच्छा एक चीज और याद रखना बच्चे, टेपिटम में मेरे पास क्या होता है, एक तो टेपिटम बाई और मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है, बाई होता है या मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है। दूसरा इसमें डेंस साइटोप्लाज्म होता है, ये काफी ज्यादा एक्टिव होती है बेटा टेपिटम लेयर, और ये नरिशमेंट प्रोवाइड करती है, provide nourishment to developing pollen. उसके अलावा एक्साइन ही यही बनाता है, डेवलपिंग पोलन को क्या करता है ये, ये न्यूट्रिशन देता है, ठीक है। उसके अलावा ये क्या करता है, एक्साइन प्रोड्यूस करता है, जो पोलन के बाहर लेयर होती है ना एक्साइन, उसको यही बनाता है। कौन बनाता है? टेपेटम बनाता है, याद रहेगी बात ये। तो टेपेटम की ये रोल है। उसके अलावा बेटा हमारे पास क्या होता है, स्टिकी पॉलन जो होता है ना, स्टिकी पॉलन के लिए हमारे पास एक केमिकल होता है, उसे पॉलन किट कहते हैं। तो पॉलन किट भी यही प्रोड्यूस करता है टेपेटम। अगर मैं आपसे कुछ और एक्स्ट्रा डाटा बताऊं तो आप ध्यान से सुनना। एंडोथीशियम जो है उसका मेन रोल होता है डिहाइसेंस में। मेन रोल अगर इन चारों में से एक का पूछे तो डिहाइसेंस में एंडोथीशियम का है, याद रखना। अगर इन तीनों में से अगर पूछे कि भाई एक लेयर बताओ मुझे, तो आप एंडोथीशियम दिमाग में बिठाना अपने। क्लियर है बेटा? ठीक है, तो एंडोथीशियम बिठाएंगे हम लोग। आगे देखो, नेक्स्ट देखो ध्यान से। आ जाओ बेटा, हमें क्या करना है, यंग एंथर से मैच्योर एंथर बनाने में हमारे पास क्या होता है कि कैसे हम पॉलन ग्रेन बनाते हैं उसको समझना है। पर आपको एक बात दिमाग में बिठाओ कि हमें क्या करना है, समझना इसे। ये मान लो टेपेटम की लेयर है, समझना इसे बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ये मान लो टेपेटम की लेयर है, दिस इज टेपेटम। तो ये जो टेपेटम है ना, इस टेपेटम के अंदर हमारे पास यहां डिप्लॉइड सेल्स हैं। तो इन डिप्लॉइड सेल्स को मैं स्पोरोजिनस टिश्यू कह रहा हूं। अब स्पोरोजिनस टिश्यू का जो हर एक सेल है, हर एक सेल जो है उसकी मियोसिस कर सकते हैं। तो each cell is pollen mother cell. क्या है? पॉलन मदर सेल है। हर एक सेल हमारे पास क्या है? पॉलन मदर सेल है, ठीक है। इसको हमने क्या बोल दिया? Pollen मदर सेल बोल दिया, ठीक। अब ये जो पॉलन मदर सेल है मेरे पास, ध्यान से सुनेंगे, ये मेरे पास यहां पर पॉलन मदर सेल है, पीएमसी जिसे कह रहे हैं, है ना, पॉलन मदर सेल जो है, या जिसे माइक्रोस्पोर मदर सेल कहते हैं। तो हमने यहां पर क्या करा, मान लो ये पॉलन मदर सेल है, इस पॉलन मदर सेल की टू एन होता है बेटा ये, है ना, इसके सारे सेल पॉलन मदर सेल की तरह काम कर सकते हैं। उसमें आप मियोसिस करोगे और मियोसिस करके आपने चार माइक्रोस्पोर बना दिए, फोर माइक्रोस्पोर बनाए हैं। फोर क्या बनाए? माइक्रोस्पोर, जिसे आप क्या बोलोगे? माइक्रोस्पोर टेट्राड। क्या वर्ड यूज करोगे? माइक्रोस्पोर टेट्राड वर्ड यूज करोगे बेटा आप, माइक्रोस्पोर टेट्राड। अच्छा, इस प्रोसेस को आप माइक्रोस्पोरोजेनेसिस बोल सकते हो, क्योंकि आपने यहां पर क्या कर दिया है, माइक्रोस्पोर बना लिया है। अब माइक्रोस्पोरोजेनेसिस में आपने माइक्रोस्पोर बना लिया, ठीक है, जो कि हैप्लॉइड है। मैं आपसे एक चीज बताता हूं, देखो अगर आपको एनसीईआरटी को ध्यान से समझना है तो आपको यह भी समझना है कि प्लांट में गैमेट माइटोसिस से बनते हैं, ये माइक्रोस्पोर हैप्लॉइड स्टेज है। अब मुझे क्या करना है, इससे गैमेट बनाना है। तो हर एक माइक्रोस्पोर जो है, ईच माइक्रोस्पोर पॉलन बना सकता है। हर एक माइक्रोस्पोर क्या है बेटा, हैप्लॉइड है, ठीक है, can give pollen, can give pollen grain. तो अगर उसको पॉलन ग्रेन बनाना है तो उसको क्या करनी पड़ेगी बेटा, माइटोसिस करनी पड़ेगी। और पॉलन ग्रेन एक मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर होता है। तो जरा देखते हैं कैसे होगा ये सारा। This structure is known as microspore. ऐसे मेरे पास चार बने थे, माइक्रोस्पोर हैप्लॉइड है। होता यह है कि ध्यान देंगे बेटा इस बात को, होता यह है कि माइक्रोस्पोर में देखो ये माइक्रोस्पोर है, इसमें एक वैक्यूल आ जाता है। इस वैक्यूल की वजह से ये न्यूक्लियस एक साइड में पुश हो जाएगा। आप देख पा रहे हो, मैं गैमेट, मैं पॉलन ग्रेन बनाना बता रहा हूं, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस एक साइड में पुश हो जाएगा। न्यूक्लियस जब साइड में पुश होगा तो एनसीईआरटी ने डायग्राम बनाकर बताया है आपको, बिकॉज ऑफ दिस वैक्यूल मेरे पास एक स्पिंडल बनेंगे जो एसिमेट्रिक स्पिंडल है, ठीक है, जो मेरे पास क्या है, एसिमेट्रिक स्पिंडल बना दिया मैंने, ध्यान से समझना बेटा, एसिमेट्रिक स्पिंडल बना दिया। तो ये जो मेरे पास एसिमेट्रिक स्पिंडल बना है, ये वाला, ये एसिमेट्रिक स्पिंडल जो बना है मेरे पास, ये एसिमेट्रिक स्पिंडल जो हमारे पास है, इसकी वजह से अनइक्वल डिवीजन होती है। कैसी डिवीजन होगी? अनइक्वल डिवीजन। एक छोटा और एक बड़ा सेल बनेगा। तो मैंने यहां पर एक छोटा और एक बड़ा सेल बनाया, आप देखो, तो जो बड़ा सेल है उसका नाम है वेजिटेटिव सेल, और छोटे वाले सेल का नाम है जनरेटिव सेल। तो आप देख पा रहे हैं कि एक अनइक्वल डिवीजन हुई है और फाइनली जब इस पर लेयर्स कंप्लीट होती हैं तो पॉलन ग्रेन बन जाता है। मतलब एक तरीके से छोटा वाला सेल इसमें फ्लोट करता है और बड़े वाला सेल ये रहा, ये इसकी एक तरीके से प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। फिर बाहर इनके एक लेयर आती है जिसको इंटाइन कहते हैं और उसके बाहर एक और हार्ड लेयर आती है जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्साइन बोलते हैं। तो आपके पास पॉलन ग्रेन बन जाता है। This layer is exine, this is intine जो कि वेजिटेटिव सेल के बाहर है, और दिस इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और ये वाला सेल मेरे पास वेजिटेटिव सेल है और ये जनरेटिव सेल है। अब ये पॉलन ग्रेन बन गया। तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि माइक्रोस्पोरोजेनेसिस का मतलब सिर्फ यहां तक है, उसके बाद की डेवलपमेंट है कि माइक्रोस्पोर से पॉलन ग्रेन बनाना, और pollen grain is not male gamete. Direct question NEET में आएगा कि पॉलन ग्रेन क्या है, तो मैं इस चीज को बिल्कुल क्लियर कर रहा हूं। ये डायग्राम भी आप देख सकते हो एनसीईआरटी का, जिसमें इसने एसिमेट्रिक स्पिंडल दिखाया है। आप देख रहे हो because of this vacuole asymmetric spindle बना है, उससे बड़ा सेल और छोटा सेल बन गया। तो मैं यहां पर बिल्कुल क्लियर हूं, आपको ये समझा रहा हूं कि पॉलन मदर सेल जो है वो डिप्लॉइड है, उसकी अगर मैं मियोसिस कर रहा हूं तो मेरे पास चार माइक्रोस्पोर बन रहे हैं, जिसे आप स्पोर टेट्राड कह रहे हो। स्पोर टेट्राड क्या है? चार माइक्रोस्पोर है। आपको समझ आ रही है बात ये? अब एक माइक्रोस्पोर से आप क्या बनाओगे? एक माइक्रोस्पोर से आपने क्या बना दिया बेटा? ये स्पोर टेट्राड बना दिया। आपके पास पॉलन मदर सेल है, उससे आपने स्पोर टेट्राड बना दिया। एक माइक्रोस्पोर से आपने क्या करा है बेटा? पॉलन ग्रेन बना दिए। आपने क्या बना दिए हैं? पॉलन ग्रेन बनाए हैं। ठीक है, पॉलन ग्रेन बनाए हैं। तो एक स्पोर से आपने क्या बना दिए? पॉलन ग्रेन बना दिए। आप समझ रहे हैं बेटा इस चीज को? और pollen grain is not male gamete, it is male gametophyte. ये क्या है? Male gametophyte. और याद रखो, आपको पॉलन ग्रेन में का स्ट्रक्चर ध्यान से देखो। ये बड़ा सेल है जिसका इरेगुलर शेप न्यूक्लियस है, इसे वेजिटेटिव सेल कहते हैं। स्पिंडल शेप का मेरे पास जनरेटिव सेल होता है, ठीक है। इसके बाहर फिर एक लेयर होती है इंटाइन, जो वेजिटेटिव सेल नहीं बनाई होती है, और जो टेपेटम बनाता है वो एक्साइन होती है ऐसे, और एक्साइन जहां एब्सेंट होती है उसे जर्मपोर कहते हैं। तो this is exine and this is intine, और ये जर्मपोर है, आप समझ रहे हो। और ये पॉलन ग्रेन का नाम मेल गैमेट नहीं है, गैमेटोफाइट है, ठीक है। अब यहां से हम कुछ डिफरेंसेस पे आ सकते हैं। ये देखो हम क्या कर सकते हैं, ये डिफरेंसेस आपको पता होने चाहिए, एनसीईआरटी में दे रखा है। देखो वेजिटेटिव सेल लार्ज साइज का होता है, ये छोटे साइज का है, इसमें बेटा फूड रिजर्व होता है और इसका इर्रेगुलर शेप न्यूक्लियस होता है। और इसका काम क्या है वेजिटेटिव सेल का? इसका काम है बेटा वो बनाना, क्या नाम है, पॉलन ट्यूब। एक तरीके से वेजिटेटिव सेल का काम क्या है, हमारे पास पॉलन ट्यूब बनाता है, ये पॉलन ट्यूब फॉर्म करेगा। ये क्या करता है, ये give male gamete, generative cell male gamete बनाता है। और इसमें सेल की शेप स्पिंडल शेप है। सेल की शेप कैसी है बेटा, स्पिंडल शेप का सेल है। स्पिंडल शेप का हमारे पास क्या होता है, सेल होता है। देखो ये एनसीईआरटी की माइन्यूट डिटेल है जो डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे। अब एक्साइन और इंटाइन दो तरह की लेयर थी, तो एक्साइन और इंटाइन की डिटेल भी बेटा कई बार neet में डायरेक्ट पूछेगा आपसे, तो ध्यान रखना इसको, आपको क्या-क्या डिटेल याद होनी चाहिए। एक्साइन एक डिसकॉन्टिन्यूस लेयर है, ये एनसीईआरटी की लाइन मिस मत कर जाना, दिस इज डिसकॉन्टिन्यूस। इंटाइन थोड़ी सी कॉन्टिन्यूस होती है। एक्साइन बना है स्पोरोपोलेनिन का, जो एक बहुत रेजिस्टेंट ऑर्गेनिक मटेरियल है। रेजिस्टेंट किससे है बेटा? To alkali acid temperature, alkali acid temperature enzyme, इन चीजों से रेजिस्टेंट है ये। कौन? स्पोरोपोलेनिन। इसका बना हुआ ये, ये किसका बना हुआ है? स्पोरोपोलेनिन का। ये बना है पैक्टिन और सेलुलोज का। इंटाइन का काम बेटा क्या है, एक तरीके से पॉलन ट्यूब डेवलप करता है। क्या डेवलप करता है? पॉलन ट्यूब डेवलप करती है इंटाइन, और एक्साइन प्रोटेक्शन देती है। उसके अलावा एक्साइन पे स्कल्पचर होता है, स्कल्पचर मतलब डिजाइन होता है, और हर स्पीशीज का एक्साइन देखने से पता चलता है कि किसका कौन सा है। तो ये एक्साइन और इंटाइन और वेजिटेटिव और जनरेटिव सेल के माइन्यूट डिफरेंसेस आपको आने चाहिए बेटा, है ना, क्लियर। अब इसके अलावा एनसीईआरटी ने कुछ एक्स्ट्रा डाटा दिया है कि जैसे एक टॉपिक है, देखो एक चीज और आपने समझनी है कि 60% प्लांट में Pollination टू सेल स्टेज पे होती है। Pollination कब होती है? टू सेल स्टेज पे। इसका मतलब उसमें एक वेजिटेटिव सेल है और एक जनरेटिव सेल है। फिर मैं यहां पर लिख रहा हूं 40% प्लांट में Pollination जो है वो थ्री सेल स्टेज पे है। इसका क्या मतलब हुआ?
एक वेजिटेटिव सेल है और दो मेल गैमेट होते हैं। अब हमारे पास बेटा कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक एनसीईआरटी देती है यहां पर, और वो क्या क्या है। सबसे पहले है पॉलन एलर्जी, ठीक है। पॉलन ग्रेन की एलर्जी क्या होती है, पॉलन एलर्जी हमने लिखा हुआ है। देखो होता क्या है बेटा, मेरे पास क्या होता है कि एक प्लांट है पार्थीनियम, पार्थीनियम को इंपोर्टेड वीट के साथ आ गया था वो। पार्थीनियम क्या है, उसको कॉमन नाम कैरेट ग्रास है, और वो एक तरीके का वीड है। वीड समझ में आता है, अनवांटेड प्लांट है। ये किसके साथ आ गए थे, इसका Seed जो था come along with imported wheat, गेहूं हमने मंगाया था उसके साथ आ गया था। अब इसके जो पॉलन है ना बेटा, पॉलन इसके क्या करते हैं, एक तरीके से इनहेल होते हैं और एलर्जिक रिएक्शन देते हैं, इनहेल होके एलर्जिक रिएक्शन देते हैं, उसे हम कहते हैं पॉलन एलर्जी। एलर्जिक रिएक्शन में बेटा कैसा होगा, एनसीईआरटी लिखती है ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, ऐसा कुछ, ब्रोंकाई का इंफेक्शन और ये <coughs> ठीक है। अब सुन ले ध्यान से, मेरे पास क्या होता है, एक टॉपिक होता है वायबिलिटी। वायबिलिटी का मतलब होता है कि जैसे आपने क्या किया, पॉलन एक बार निकल के गया और कितने समय तक मैक्सिमम वो पॉलन ट्यूब बना सकता है। तो maximum time, maximum time up to which, up to which pollen can germinate to form pollen tube, ठीक है। Maximum time up to which pollen can form pollen tube, आप समझ रहे हो ध्यान से, उसे वायबिलिटी ऑफ पॉलन कहते हैं, कितने समय तक वो बना सकता है पॉलन ट्यूब। आपकी एनसीईआरटी ने तीन फैमिली दी हैं, एक है रोजेसिएई, एक है सोलेनासिएई और एक है लेग्यूमिनोसा, फैबेसी है बेटा ये, लेग्यूमिनोसासिएई। इनकी हमारे पास लॉन्ग वायबिलिटी है, मंथ्स तक होती है। और वीट और पैडी इनकी हाफ एन आवर, वीट और पैडी, पैडी मतलब राइस को कहते हैं, शॉर्ट वायबिलिटी है। तो ये वो टॉपिक है जो बेटा एक्स्ट्रा आपकी एनसीईआरटी पूछेगी और ये डायरेक्ट क्वेश्चन आए हुए हैं। जैसे pollen as a food supplement, हमारे पास क्या होता है बेटा कि सम पॉलन जो होते हैं उसकी टैबलेट्स और सिरप आते हैं, टैबलेट्स और सिरप आते हैं, बेसिकली वेस्टर्न कंट्री में बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। ये क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं efficiency of, increase efficiency of athletes and horses है ना, क्योंकि ये कुछ एंटीऑक्सीडेंट का सोर्स होते हैं। तो नॉर्मली क्या होता है, पॉलन तो खाने खा ही नहीं सकते हम लोग क्योंकि एक्साइन है, लेकिन कुछ जगह क्या करते हैं, जो बी पॉलन कलेक्ट करती है ना, उसको क्रश करके as a food supplement use करते हैं, जिसकी tablet, syrup, even cream, shake, diagram बना हुआ है एनसीईआरटी में, वो आता है, ठीक है, जो एथलीट्स और उसके लिए सोर्स ऑफ न्यूट्रिएंट्स है। अब होता क्या है बेटा, पॉलन को क्या कर सकते हैं, पॉलन हैप्लॉइड है एक्चुअल में, पॉलन क्या है, इज हैप्लॉइड, और वो जीनोम भी है एक तरीके से, हैप्लॉइड है इसलिए हम उसे क्या कह रहे हैं, वो जीनोम है। तो हम क्या कर सकते हैं कि पॉलन ग्रेन जो है, pollen grain can be stored, उसको स्टोर्ड कर सकते हैं at minus one ninety six degree Celsius पर, ठीक है, किसमें, इन लिक्विड नाइट्रोजन। तो उसको लिक्विड नाइट्रोजन में माइनस वन नाइंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस में स्टोर कर सकते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम कहते हैं पॉलन बैंक। उसे हम क्या बोलते हैं, पॉलन बैंक बोलते हैं, जहां पर लिक्विड नाइट्रोजन में स्टोर करते हैं, जिसको लेटर हम प्लांट ब्रीडिंग में यूज कर सकते हैं, later used in plant breeding. तो इसको हम क्या कर सकते हैं, प्लांट ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट में यूज कर सकते हैं, ठीक है। आप अगर ध्यान से देखोगे, जो वायबिलिटी वाला हमारा टॉपिक है, इसमें एनसीईआरटी ने मेंशन भी किया है कि ह्यूमिडिटी होती है, टेम्परेचर होता है और स्पीशीज होती है, इन चीजों पर हमारे पास वायबिलिटी डिपेंड करती है। ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, स्पीशीज, इन चीजों पर हमारे पास क्या होती है, वायबिलिटी क्या करती है, डिपेंड करती है। वायबिलिटी क्या करती है, डिपेंड करती है किस पे, किस पे, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर और हमारे पास स्पीशीज पे। क्लियर हो गई बात, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं फटाफट से। अब आ जाओ स्ट्रक्चर ऑफ पिस्टिल पढ़ते हैं, फीमेल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ रहे हैं और बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। क्लियर, हम लोग क्या पढ़ेंगे, देखो हमारे पास क्या होता है बेटा, इस स्ट्रक्चर को हम पिस्टिल या कार्पल बोल रहे होते हैं, ठीक है, जिसमें ये स्टिग्मा है। एनसीईआरटी स्टिग्मा को कहती है लैंडिंग प्लेटफॉर्म। यहां कौन लैंड करता है, पॉलन लैंड करता है, ठीक है। और ये स्टाइल है जो होलो पार्ट है जिसमें से पॉलन ट्यूब मूव करती है, और ये ओवरी है। ओवरी को एनसीईआरटी लिखती है basal bulge part. Basal bulge का मतलब होता है फूला हुआ पार्ट, है ना, नीचे एक फूला हुआ पार्ट है जिसको हम क्या बोल रहे हैं बेटा, ओवरी बोल रहे हैं, ठीक है। अब हमारे पास क्या होता है, ये कार्पल का स्ट्रक्चर है। आपकी एनसीईआरटी में बोला गया है कि इसके अंदर, ध्यान से सुनेंगे बेटा, ओवरी के अंदर मेरे पास ओव्यूल होते हैं। तो यहां दो तीन टर्म्स हैं जो आपको समझनी है। एक, नंबर ऑफ कार्पल को लेके, नंबर ऑफ कार्पल को लेके चीजें समझनी है। अगर सिंगल कार्पल होगा तो उसके लिए वर्ड यूज करते हैं मोनोकार्पलरी। क्या वर्ड यूज करते हैं? मोनोकार्पलरी, ठीक है। अगर दो कार्पल होंगे तो बाई कार्पलरी, और बाई कार्पलरी में ऑप्शन ये होता है कि कार्पल या तो फ्यूज हो, अगर कार्पल आपस में फ्यूज हैं तो उसके लिए लिखते हैं सिनकार्पस, और कार्पल आपस में फ्री होते हैं तो उसके लिए लिखते हैं एपोकार्पस। क्या लिखते हैं? एपोकार्पस। तो हमारे पास एक सिनकार्पस हो गया और एक हमारे पास क्या हो गया, एपोकार्पस हो गया बेटा। एपोकार्पस और सिनकार्पस क्या है, कार्पल को लेके हमने बात बता दी, समझ लो इस चीज को ध्यान से, ठीक है। तो हमारे पास क्या होता है, नंबर ऑफ कार्पल जो होते हैं वो वेरी करते हैं। सिंगल कार्पल को हम कहते हैं मोनोकार्पलरी, बाई कार्पलरी का मतलब होता है कि कार्पल एक से ज्यादा है, फ्यूज करते हैं, सिनकार्पस, ठीक है। और हम क्या लिखते हैं, एपोकार्पस। क्लियर हो गई बात, यहां तक समझ में आ रही है। नेक्स्ट चीज हम क्या करते हैं बेटा, नेक्स्ट चीज हम क्या करते हैं, ध्यान से सुनेंगे। नेक्स्ट चीज हम क्या करते हैं, आ, हमारे पास क्या होता है बेटा, एनसीईआरटी ने क्या किया है, मल्टी कार्पलरी और मल्टी कार्पलरी, एपोकार्पस और सिनकार्पस के एग्जाम्पल दिए हैं, वो आपने याद करने हैं। देखो हमारे पास मल्टी कार्पलरी का मतलब बहुत सारे कार्पल, बहुत सारे कार्पल, उसमें दो ऑप्शन होते हैं, एक फ्री एपोकार्पस, इसका एग्जाम्पल आपने NEET के लिए करके जाना है, माइकीलिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपको करना है ये। और सिनकार्पस का मतलब फ्यूज, सिनकार्पस में एग्जाम्पल आ रहा है पेपेवर, तो ये आपने जरूर करना है। ये बॉक्स बना रहा हूं मैं, ये पूछेगा एकदम डायरेक्ट, एपोकार्पस सिनकार्पस, ठीक है, डायरेक्ट पूछेगा। दूसरी चीज क्या होता है बेटा, ओवरी जैसे हम ऐसे बनाते हैं ना, इसमें मेरे पास चैम्बर भी बनते हैं, चैम्बर, चैम्बर इन ओवरी को क्या बोलते हैं, लोक्यूल। आपको मैं एग्जांपल देता हूं, जैसे कि ओकरा, भिंडी, भिंडी को आप ऊपर से काटो कई चैम्बर दिखते हैं ना, या टमाटर में दिखते हैं, तो chamber in ovary is known as locule, है ना। हमारे पास कई लॉक्यूल हो सकते हैं, सिंगल हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कई बार क्या होता है बेटा, अगर हम नंबर ऑफ ओव्यूल की बात करें तो नंबर ऑफ ओव्यूल डिपेंड करता है फिर कितने Seed बनाएगा। ऐसा हो सकता है कि सिंगल ओव्यूल भी हो सकता है ओवरी में। अगर सिंगल ओव्यूल इन ओवरी है तो Fruit में सिंगल Seed आता है, तो Fruit में क्या आता है बेटा, सिंगल Seed आता है। Fruit में क्या आएगा हमारे पास, सिंगल Seed आएगा। इसके एग्जाम्पल क्या दे रखे हैं याद करो, पैडी, पैडी मतलब राइस, वीट और मैंगो। तो राइस, वीट और मैंगो, ये इसके एग्जाम्पल है। आपको समझ आ रही है बेटा, ये इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। और मेरे पास मैनी ओव्यूल, अगर हम मैनी ओव्यूल की बात करें तो मेरे पास क्या आ जाएगा बेटा, मैनी Seed आ जाएंगे। और इस मैनी Seed के जो एग्जाम्पल एनसीईआरटी देती है वो देती है ऑर्किड, ठीक है, पपाया और वाटरमेलन। तो आपने ये एग्जाम्पल करने हैं क्योंकि एनसीईआरटी में है, तो मैं एनसीईआरटी के बाहर नहीं बता रहा हूं, अभी तक मैंने सारा एनसीईआरटी ही बताया आपको और यही आएगा आपको, ध्यान से करना बेटा इसे, ठीक है, ध्यान से करना। अब देखो जरा ध्यान से, ये चीज वो डायग्राम है जो मैंने आपको सिनकार्पस एपोकार्पस की बात बताई, ठीक है, क्लियर। ए मल्टीकार्पलरी एपोकार्पस है, आप देख पा रहे हो, ठीक है। यहां पर एक सिनकार्पस है, बी ये सिनकार्पस पिस्टिल का एग्जाम्पल है, पेपेवर, तो ये पेपेवर हो गया, ये माइकीलिया हो जाएगा यहां पर, सी ये रहा माइकीलिया, ठीक है, क्लियर। अब हम क्या करेंगे बेटा, ओवरी के अंदर ओव्यूल को पढ़ेंगे, है ना, हम ओव्यूल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले एक क्वेश्चन neet में क्या आएगा, ओव्यूल का एक और नाम बताओ। तो ओव्यूल का एक और नाम है मेगास्पोरेंजियम। neet में प्रीवियस ईयर में देखोगे कम से कम दो बार आया हुआ ये मेगास्पोरेंजियम, ठीक है। जब हम ओव्यूल ड्रॉ करते हैं, सुनना ध्यान से बेटा, ऐसे ड्रॉ करते हैं, मान लो ये मैं ऐसे ओव्यूल बना के दिखा रहा हूं आपको एक, जिसमें ये मेरे पास वो स्टॉक होती है जिसे हम फ्यूनिकल कहते हैं, ठीक है, और ये यहां किससे जुड़ी होती है, प्लेसेंटा से, ठीक है, और ये जगह को हम हाइलम कहते हैं। ये ओव्यूल है जिसकी आउटर लेयर को इंटेग्यूमेंट कहते हैं, ठीक है, जहां इंटेग्यूमेंट नहीं होता उसे माइक्रोपाइल कहते हैं। अब मैं आपको क्या दिखा रहा हूं, ये एक सीधा ओव्यूल दिखा रहा हूं, सीधा, सीधे ओव्यूल को कहते हैं ऑर्थोट्रोपस। आपके सिलेबस में जो ओव्यूल है वो एनाट्रोपस है बेटा। कौन सा ओव्यूल है, एनाट्रोपस, जो ऐसे बना हुआ है, जो इस तरीके से बना हुआ है, ऐसे बना हुआ है। तो आपके सिलेबस में एनाट्रोपस ओव्यूल है जो हम ड्रॉ कर रहे हैं ऐसे, इस तरीके से ओव्यूल ड्रॉ कर रहे हैं। ओव्यूल क्या होता है बेटा, देखो आप याद करो, हमने जैसे मेगा माइक्रोस्पोरोजेनेसिस पढ़ा तो स्पोरोजिनस टिश्यू कहां थे, माइक्रोस्पोरेंजिया के अंदर। ऐसे ही ओवरी के अंदर एक स्ट्रक्चर होता है मेगास्पोरेंजिया, उस मेगास्पोरेंजिया के अंदर न्यूसिलस एक टिश्यू होता है जहां पर हमारे पास क्या होगी, मियोसिस। तो हमने <coughs> उस स्ट्रक्चर का नाम है मेगास्पोरेंजिया या ओव्यूल। तो मेरे पास क्या क्या है ये चीज देख पा, देख पा रहे हैं हम लोग, ठीक है, इसको देख लेते हैं एक बार जल्दी से। देखो स्ट्रक्चर बना रहा हूं बेटा मैं इसका, ध्यान से देखेंगे।
ये इस तरीके से हम बना रहे हैं इसको, ऐसा, ठीक है। यहां पर एक चीज समझें, ये जो स्टॉक है जो कनेक्ट थी इसे फ्यूनिकल कहते हैं, ठीक है। जहां ये अटैचमेंट होती है इसे हाइलम कहते हैं, ठीक है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे बेटा, फ्यूनिकल क्या है, हाइलम क्या है, और ये आए हुए हैं, ऐसा नहीं कि आए हुआ नहीं है। This is hilum, this is hilum, जहां पर ये अटैच है। तो फ्यूनिकल क्या है बेटा? Stalk connect ovule to placenta, उसको मैंने क्या बोला? फ्यूनिकल बोल दिया। हाइलम क्या है हमारे पास? हाइलम क्या है? पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है, point of attachment of funicle on ovule. Ovule पर फ्यूनिकल की अटैचमेंट को हमने क्या बोल दिया? हाइलम बोल दिया। यहां तक समझ में आ रही है? अब यहां पर मेरे पास इस चीज को देखेंगे आप, यहां पर मेरे पास क्या है बेटा, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से देखो बेटा, दिस इज चैलेजा। अच्छा देखो, यहां पर सेल्स हैं जिन्हें आप न्यूसिलस कह सकते हो। तो न्यूसिलस के जो सेल्स हैं, ठीक है, ध्यान सुनेंगे बेटा, न्यूसिलस के जो सेल्स हैं वो वो सेल्स हैं जिनमें मियोसिस करनी है हमने, इसी के किसी सेल की मियोसिस करते हैं। और न्यूसिलस एक हार्ड लेयर से कवर होती है, इसे इंटेग्यूमेंट कहते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं? इंटेग्यूमेंट। और ये वाला इंटेग्यूमेंट इनर है एक, तो एक मेरे पास ये आउटर है, ठीक है। जहां पर इंटेग्यूमेंट नहीं होते उस जगह को माइक्रोपाइल कहते हैं, जहां पर इंटेग्यूमेंट नहीं होता। तो आपको फ्यूनिकल पता होना चाहिए, फ्यूनिकल इस स्टॉक को कह रहे हैं बेटा इसको, और जहां पर ये अटैच है फ्यूनिकल ओव्यूल से उसको हाइलम कह रहे हैं। न्यूसिलस क्या है? Tissue enclosed by, tissue enclosed by, enclose मतलब surrounded by, enclosed by, enclosed by integument. वो टिश्यू जो किससे सराउंड है? इंटेग्यूमेंट से सराउंड है। और ये हमने क्या किया बेटा, ये हमने क्या लिखा है यहां पर? चेलेजा लिखा है। चेलेजा क्या होता है? चेलेजा एक एंड होता है, ठीक है, जो अपोजिट होता है बेटा किसके? माइक्रोपाइल के, ठीक है। आपको क्या समझ में आना चाहिए, ये मैंने एक ओव्यूल का स्ट्रक्चर बनाया है, इसमें सभी तरह के सेल्स डिप्लॉइड हैं। इनके अंदर जो ये न्यूसिलस है वो वही काम करता है जो स्पोरोजिनस टिश्यू करता है। तो हम इस चीज को लिख रहे हैं कि one of the cell of nucellus, उसका साइज बड़ा हो जाएगा, act as mega मेगास्पोर मदर सेल। वो कैसे काम करेगा? मेगास्पोर मदर सेल की तरह काम करेगा बेटा। और वो कैसा सेल होगा? डिप्लॉइड सेल है, ठीक है। ये जो हमने ओव्यूल पढ़ा है, ये कौन सा पढ़ा? एनाट्रोपस, उल्टा ओव्यूल पढ़ा है, एनाट्रोपस ओव्यूल पढ़ा है। तो आपको क्या पता होना चाहिए बेटा, इंटेग्यूमेंट डिप्लॉइड है आपके पास, ये सारे रीजन डिप्लॉइड है, बस जो न्यूसिलस हमारे पास टिश्यू है इनमें से एक सेल काम करेगा मेगास्पोर मदर सेल की तरह और उसकी फिर मियोसिस करेंगे हम, ठीक है। तो हम क्या पढ़ेंगे बेटा, टॉपिक पढ़ेंगे Megasporogenesis, जिसे हमें डिटेल में देखना है। ध्यान से देखना बेटा, हम Megasporogenesis बता रहे हैं आपको, एक सेकेंड दो बस। हाँ देखो, हम लोग Megasporogenesis बता रहे हैं, ये एग्जैक्टली है क्या समझना। देखो आपको पता है कि ये सारे सेल्स न्यूसिलस के सेल्स हैं। ये सारे सेल्स किसके सेल्स हैं? न्यूसिलस के। ये न्यूसिलस के सेल्स हैं। तो न्यूसिलस का जो सेल है इसमें से कोई एक सेल, और वो भी माइक्रोपाइल की तरफ वाला, जब ओव्यूल में माइक्रोपाइल की तरफ वाला एक सेल का साइज बड़ा हो जाता है, इसको एमएमसी कहते हैं। एमएमसी क्या हो गया? मेगास्पोर मदर सेल हो गया, मेगास्पोर मदर सेल। तो हम ये लिखेंगे any cell close to micropyle, micropyle के पास एक्ट एज एमएमसी। एमएमसी का मतलब हुआ इसकी मियोसिस करने वाले हैं, तो इसकी हमने मियोसिस करी। देखना इसे, this is MMC, megaspore mother cell है बेटा, दिस इज एमएमसी। अब ये मेरे पास एमएमसी है और ये आसपास कौन से सेल्स हैं? न्यूसिलस के। एमएमसी में बेटा डेंस साइटोप्लाज्म होना चाहिए, है ना। This cell is known as MMC. MMC मतलब मेगास्पोर मदर सेल, ये डिप्लॉइड है और ये मेरे पास न्यूसिलस है आसपास, न्यूसिलस भी डिप्लॉइड होता है। अब हम क्या करने वाले हैं, एमएमसी में मियोसिस करेंगे। तो मियोसिस इन एमएमसी, तो जब एमएमसी में मियोसिस करोगे तो मेरे पास चार हैप्लॉइड मेगास्पोर बनेंगे। फोर हैप्लॉइड क्या बन गए? मेगास्पोर, जिसके आसपास न्यूसिलस तो है, ठीक है। मेरे पास क्या बन गए बेटा? Four haploid megaspore.
इस पूरे प्रोसेस को हम Megasporogenesis कहते हैं। आप समझ रहे हो ध्यान से? अगर ये कंपेयर करो पिछले वाले से, उसमें मेरे पास क्या बने थे, उसमें भी हैप्लॉइड बने थे, ठीक है, उसमें भी क्या बने थे बेटा, हैप्लॉइड बने थे। इस पूरे प्रोसेस को हम क्या नाम देते हैं, Megasporogenesis का नाम देते हैं। Megasporogenesis का मतलब मेरे पास क्या बन गए, चार हैप्लॉइड मेगास्पोर बन गए। The entire process is known as megasporogenesis. अब मैं क्या करता हूं, इनमें से किसी एक को डेवलप करता हूं, मतलब इनमें से ये तीन डीजनरेट कर जाएंगे, यही डेवलप करेगा आगे। डेवलप करने का मतलब है कि आगे माइटोसिस करेगा, डेवलप फर्दर, ठीक है। ऐसी डेवलपमेंट को मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट कहते हैं। What is meaning of monosporic, ये डायरेक्ट पूछ सकता है। Out of four megaspore only one develop further, सिर्फ एक आगे डेवलप करेगा, जिसे हम कहते हैं मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट, है ना। क्या बोलेंगे, मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। आगे आ जाओ कहानी बेटा, देखो ध्यान से। अब हम क्या देखेंगे, मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट कैसे हुई, ध्यान से देखना बेटा। मेरे पास ये चार मेगास्पोर हैं, ये फोर मेगास्पोर हैं। इन चार मेगास्पोर में से तीन डीजनरेट कर गए, एक बच गया सिर्फ, तीन खत्म हो गए। इसको लिख रहे हैं फंक्शनल मेगास्पोर। क्या लिख रहे हैं, फंक्शनल मेगास्पोर। फंक्शनल मेगास्पोर की माइटोसिस कर दो, mitosis in functional megaspore. Functional megaspore की आपने क्या कर दी, माइटोसिस कर दी। उससे क्या आ गया, अब इसको ये रहा, इसकी माइटोसिस करनी है और कितनी डिवीजन करनी है, मैं लिख रहा हूं तीन सक्सेसिव डिवीजन। पहले आप क्या करोगे, दो न्यूक्लियस माइटोसिस कर रहे हो बेटा, और ये ऑलरेडी हैप्लॉइड है, ध्यान रखना, हैप्लॉइड की माइटोसिस कर रहे हो। फिर क्या होगा, एक वैक्यूल आने की वजह से ये दोनों न्यूक्लियस दूर हो जाएंगे, ऐसे वैक्यूल ले आए, फिर करो एक माइटोसिस और फिर च-, चार न्यूक्लियस हो गए, ठीक है। फिर लिख दो यहां माइटोसिस, यहां पर फोर न्यूक्लियाई हो गए, ठीक है। क्लियर समझ में आ रहा है बेटा? तो यहां पर ये एक न्यूक्लियाई है, फिर दो न्यूक्लियाई और फिर चार न्यूक्लियाई। फिर हमने इसमें माइटोसिस करी तो मेरे पास फाइनली आठ न्यूक्लियाई आ गए।
एट न्यूक्लियाई, फिर माइटोसिस करी, तो यहां मेरे पास आठ न्यूक्लियाई आ गए बेटा। ऐसी डिवीजन को हम कहते हैं free nuclear division, strictly free nuclear. NCERT ने लिखा इस बात को, स्ट्रिक्टली फ्री न्यूक्लियर डिवीजन चल रही है ये। ये कैसी डिवीजन चल रही है? स्ट्रिक्टली फ्री न्यूक्लियर, है ना, फटाफट से डिवाइड करता जा रहा है माइटोसिस करके, स्ट्रिक्टली फ्री न्यूक्लियर डिवीजन चल रही है। अब आप इसकी साइटोकाइनेसिस करोगे। अब क्या करोगे? साइटोकाइनेसिस करोगे। तो कितनी साइटोकाइनेसिस करते हैं ये सवाल आ जाता है, छह। देखो मेरी बात सुनो ध्यान से, अगर किसी एक सेल से आपको दो सेल बनाना है तो एक साइटोकाइनेसिस करते हैं, दो से तीन बनाने हैं तो मान लो तीन, मान लो तीन सेल बनाने हैं तो दो साइटोकाइनेसिस करते हैं। अगर मुझे सात सेल बनाने हैं तो साइटोकाइनेसिस कितनी होगी? छह। एनसीईआरटी लिखती है छह बार वॉल बनाते हैं। और फाइनली मेरे पास एक स्ट्रक्चर बन जाता है ऐसा, जिसमें तीन न्यूक्लियस अपोजिट साइड में रहकर एक सेल्स बनाते हैं जिन्हें एंटीपोडल कहते हैं। इन सेल्स को क्या बोलेंगे? एंटीपोडल। एंटीपोडल कितने सेल्स हैं? तीन सेल हो गए। सेंटर में दो न्यूक्लियाई होते हैं, इसे पोलर न्यूक्लियाई कहते हैं। पोलर न्यूक्लियाई बेटा एन प्लस एन है। यहां पर तीन सेल्स आ जाते हैं जो मिलकर Fertilisation के लिए काम करते हैं। इनमें सेंटर वाला एग सेल है और जो साइड वाले दो सेल है इन्हें साइनर्जिड कहते हैं। ठीक है, इस साइनर्जिड पर यहां पर फिलीफॉर्म अपरेटस होता है, सेलुलर थिकनिंग। तो इस पे क्वेश्चन पूछता है फिलीफॉर्म अपरेटस पे। तो यहां पर क्या होता है कि जो साइनर्जिड है, साइनर्जिड पर मेरे पास सेलुलर थिकनिंग होती है बेटा। सेलुलर थिकनिंग को हम क्या बोलते हैं? सेलुलर थिकनिंग होती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं फिलीफॉर्म अपरेटस। क्या बोलोगे? फिलीफॉर्म अपरेटस, जो गाइड करता है entry of pollen tube, guide entry of pollen tube. और ये किस पर है बेटा, आप समझ रहे हैं? ये सिनर्जिड किस पर है मेरे पास? ये सिनर्जिड बेटा यहां है, यहां देखना ध्यान से इसके साथ। और ये जो मेरे पास है, ये जो मेरे पास है, इसे मैं एग सेल कहता हूं, एग सेल कहता हूं, ठीक है। अच्छा, टोटल कितने सेल बने एक बार जरा चेक कर लेते हैं हम लोग, और यहां से जो क्वेश्चंस आते हैं उसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्लियर? <coughs> ठीक है, क्लियर? हाँ।
ठीक है, ध्यान दो बेटा। अब देखो इस चीज को समझो आप ध्यान से। मेरे पास ध्यान दो, ये मैंने बना दिया, इसको मैंने फीमेल गैमेटोफाइट बोला है। <coughs> इसको मैंने क्या बोला है? फीमेल गैमेटोफाइट बोला है। ठीक है, फीमेल गैमेटोफाइट। यहां पर ध्यान देंगे बेटा, यहां पर, ठीक है, यहां पर हमने एंटीपोडल बोला है। ठीक, ये दोनों मेरे पास पोलर न्यूक्लियाई हैं। ठीक है, ये दोनों सेल्स क्या हैं? सिनर्जिड, और बीच में ये एग सेल है और इस पर ये बेटा फिलीफॉर्म अपरेटस है। तो ये दोनों सेल्स क्या हैं? साइनर्जिड्स हैं, और ये मेरे पास एग सेल है। इन दोनों को मिला के एग एपरेटस कहते हैं, तीनों को बेसिकली, सिनर्जिड दो है ना, एग एपरेटस कहते हैं। तो देखो क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं। पहला, ये स्ट्रक्चर किसका है? आप कहो एम्ब्रियो सैक। एम्ब्रियो सैक का एक और नाम क्या है? एम्ब्रियो सैक का एक और नाम क्या है ये पूछ सकता है, that is female gametophyte. Female gametophyte, एक क्वेश्चन ये आता है इससे कि क्या इसका नाम है, बिल्कुल दिमाग में बिठा लो इसे, फीमेल गैमेटोफाइट। दूसरा, इसमें कितने सेल हैं? मैं कहूंगा सात सेल हैं और आठ न्यूक्लियाई हैं। ठीक है, कितनी साइटोकाइनेसिस हुई है? सिक्स साइटोकाइनेसिस हुई है। इसके अलावा ये सारे सेल्स कैसे हैं? मैं कहूंगा हैप्लॉइड है, हैप्लॉइड सेल्स हैं सारे, और सारे सेल्स जेनेटिकली सेम है, माइटोसिस से बने हैं तो क्या है ये? जेनेटिकली सेम है, एग्जैक्टली सेम होते हैं। दूसरा सबसे बड़ा सेल कौन सा? ये जो यहां से बेटा, यहां से ये जो जगह बची हुई है ना पूरी, ये वाली, ये जो पूरी जगह बची हुई है, इसे सेंट्रल सेल कहते हैं। सेंट्रल सेल लार्जेस्ट सेल है, सबसे बड़ा सेल मेरे पास क्या है बेटा? सेंट्रल सेल है, इसको लार्जेस्ट सेल कहते हैं। ठीक हो गई बात, क्लियर है? अब यहां तक आपने पढ़ना है और आपने एक चीज ध्यान रखनी है, हम क्या मानते हैं ये बेटा, हम सीधा वाला जो ओव्यूल पढ़ते हैं ऑर्थोट्रोपस, उसमें ये पार्ट इसके ऊपर आएगा, मतलब ये घूम जाएगा ऐसे, क्योंकि ये कौन से एंड पर है? एंटीपोडल चैलेजल एंड पर। ये एंड्स करने हैं आपने ठीक से। और ये कौन से एंड पर होता है? ये माइक्रोपाइल एंड पर होता है। ये कौन से एंड पर है? माइक्रोपाइल। ठीक है, अब यहां से हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं बेटा Pollination. एक मिनट दो, पानी पी लेता हूं मैं। Pollination एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं, ठीक है, एक सेकेंड दो बस।
हाँ आप सुनो ध्यान से बेटा। देखो अब हम टॉपिक जो डिस्कस कर रहे हैं वो Pollination है। Pollination में हम क्या पढ़ते हैं कि <coughs> ऑटोगेमी, जीटनोगेमी, जीनोगेमी, इन पे बड़े क्वेश्चन आते थे। तो Pollination एक्चुअल में क्या होता है, ट्रांसफर ऑफ पॉलन होती है बेटा। Transfer of pollen from anther to stigma, anther से स्टिग्मा पर भेज रहे हैं। अच्छा, एनसीईआरटी लिखती है on the basis of source of pollen, on the basis of source of pollen, pollen कहां से आया, हमारे पास Pollination की टाइप होती है। सुनना ध्यान से बहुत। On the basis of source of pollen की पॉलन आता कहां से है, हमारे पास Pollination की टाइप होती है बेटा। हम टाइप ऑफ Pollination लिखते हैं on the basis of source of pollen. तो कौन सा टाइप लिखते हैं, कैसे लिखेंगे, ये देखना है हमने, ठीक है। तो on the basis of source of pollen हमारे पास टाइप ऑफ Pollination होती है। एक हम लिखते हैं सेल्फ Pollination। सेल्फ Pollination में बेटा मैं दो टाइप लिखता हूं, यहां पर गत-, बच्चे गलती करते हैं। ऑटोगेमी मैं इसी में लिखता हूं और मैं एक और लिखता हूं जीटनोगेमी, और एक मैं लिखता हूं क्रॉस Pollination। क्रॉस Pollination में हम लोग लिखते हैं जीनोगेमी। अब ये क्या है तीनों, इसको मैं सिखा रहा हूं पहले, ठीक है। इन तीनों को हमें सीखना है। क्लियर हो गई बात? तो जरा देखो फटाफट से क्या सीख रहे हैं हम इसमें। जैसे मैंने ये कुछ फ्लावर्स आपको बना के दिखाए हैं, आप देख सकते हो। दिस इज बाइसेक्सुअल फ्लावर, जिसमें एंथर और पिस्टिल सेम फ्लावर पे है, तो ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है। और आपने चैप्टर वन में पढ़ा था कि बाइसेक्सुअल फ्लावर का जो एग्जाम्पल है वो मेरे पास स्वीट पोटैटो है। क्या है? स्वीट पोटैटो। आपने पढ़ा था बेटा हिबिस्कस, इनमें बाइसेक्सुअल फ्लावर है। नाउ व्हाट इज ऑटोगेमी? देखो इसका इसी पर जाना पॉलन खुद के फ्लावर पे, इसे ऑटोगेमी कहते हैं। अगर ये इस पर चला जाए तो इसे जीटनोगेमी कहते हैं, मतलब प्लांट सेम है, फ्लावर डिफरेंट है। और डिफरेंट फ्लावर पे चला जाए तो इसे जीनोगेमी कहते हैं। आप देख पा रहे हो व्हाट इज ऑटोगेमी? ऑटोगेमी मैंने ए लिखा हुआ है, ए का मतलब ऑटोगेमी, ऑटोगेमी का मतलब हो गया सेम फ्लावर। ऑटोगेमी क्या है बेटा? सेम फ्लावर है, सेम फ्लावर है ना। ऐसे ही जीटनोगेमी क्या है? जीटनोगेमी है फ्लावर डिफरेंट है, प्लांट सेम है। अब देखो जरा, अब ये कौन सी कंडीशन है, देखो this is unisexual flower, unisexual flower और बाइसेक्सुअल प्लांट है।
बाइसेक्सुअल प्लांट है। ऐसा किसमें होता है? अगर आपको नहीं नाम याद है तो मैं लिख देता हूं। ऐसा मेरे पास कोकोनट में होता है, आपको याद आना चाहिए बेटा, ये कैस्टर में होगा, मेज में होता है, याद आ रहा है, कोकोनट में होता है, कैस्टर में, मेज में, कुकरबिट्स में, इनमें ऐसा होता है। तो इनमें देखो अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल है तो इसमें तीनों होगी, ऑटो, जीटनो, जीनो। अगर ये वाला फ्लावर है तो इसमें एक तो ये तो जीटनो हो गई जी, और इसके अलावा ये वाली हो गई जीनो, तो इसमें तो दो ही होगी। कौन कौन सी होगी बेटा? और जीटनो होगी। जीटनोगैमी का मतलब होता है फ्लावर डिफरेंट है, प्लांट सेम है, है ना, फ्लावर डिफरेंट प्लांट सेम, ठीक। और इसमें तो एक ही ऑप्शन है, ये कौन सा बेटा? यूनिसेक्सुअल प्लांट है ना। अब यूनिसेक्सुअल प्लांट के आपके सिलेबस में कौन से एग्जांपल हैं? आपने कहा सर याद आए हमें, एक आ गया डेट पाम, एक आ गया पपाया, ठीक है, ये है बेटा, ठीक, ये है, क्लियर। तो ये मेरे पास क्या हो गया? जीनोगैमी हो गया, क्लियर है। ये हमारे पास क्या हो गया? जीनोगैमी हो गया। तो ये ऑटोगैमी है, ये जिटनोगैमी है और ये जीनोगैमी है, ये जिटनोगैमी है और ये जीनोगैमी है, ठीक है। और ये मेरे पास क्या होते हैं? जीनोगैमी होते हैं, क्लियर है, यहां तक समझ में आ रही है, ठीक है, क्लियर। तो ये आपके पास आ गया यहां पर, ठीक है। आगे आ जाओ जरा, देखो जरा ध्यान से। अब <coughs> मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, ऑटोगेमी के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए। अगर आपसे कोई पूछे कि ऑटोगेमी के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए, तो मैं कहूंगा सबसे पहले भाई ऑटोगेमी के लिए बाइसेक्सुअल फ्लावर होना चाहिए। फ्लावर ऐसा होना चाहिए जो बाइसेक्सुअल हो, जिसमें एंथर और स्टिग्मा दोनों हो। उसके साथ एंथर की मैच्योरिटी है ना, एंथर की मैच्योरिटी और स्टिग्मा की रिसेप्टिविटी दोनों एक साथ हो। उसके लिए वर्ड लिख सकते हैं सिंक्रोनाइज। क्या हो? सिंक्रोनाइज हो, एक साथ हो, ठीक है, दोनों में एक साथ हो रहा हो। तीसरा बेटा हम लोग ये लिख सकते हैं कि यहां मुझे Pollinator तो नहीं चाहिए ऑटोगेमी के लिए सच, बाइसेक्सुअल फ्लावर हो, ये हो, ठीक है, और <coughs> दोनों सेम टाइम पे मैच्योर हो जाए, ठीक है। मुझे ओपन और क्लोज फ्लावर दोनों में हो सकता है, ओपन और क्लोज फ्लावर दोनों में पॉसिबल है, ठीक है। ऑटोगेमी वेरिएशन तो देता है क्योंकि SEXUAL REPRODUCTION है, बट कम देगा, but less as compare to xenogamy. अब जिटनोगैमी के लिए क्या कंडीशन चाहिए? कम से कम प्लांट बाइसेक्सुअल हो, प्लांट क्या हो? बाइसेक्सुअल हो, ठीक है। दूसरा मुझे Pollinator चाहिए होगा, इसमें क्या चाहिए होगा बेटा? Pollinator रिक्वायर है, ठीक, एनसीईआरटी एक बात कहती है बेटा जीटनोगेमी के लिए, इट इज फंक्शनली जीनोगेमी। ये हो तो जीनोगेमी जैसा रहा है, फंक्शनली जीनोगेमी, बट, बट ये फिजियोलॉजिकली ऑटोगेमी है। फिजियोलॉजिकली क्या है बेटा, ये ऑटोगेमी है। मतलब ये हो ऑटोगेमी जैसा रहा है, मतलब इसमें अगर मैं बात करूं जेनेटिकली लिख देता हूं, फिजियोलॉजिकली ना लिख के, जेनेटिकली ऑटोगेमी, क्योंकि प्लांट सेम है ना, तो जेनेटिकली ऑटोगेमी है और फंक्शनली जीनोगेमी, जीटनोगेमी की बात कर रहे हैं, ठीक है। <coughs> उसके बाद जीनोगेमी क्या होता है बेटा, जीनोगेमी में मेरे पास प्लांट डिफरेंट होगा बट सेम स्पीशीज चाहिए, मुझे Pollinator चाहिए बेटा। इसमें, इसमें क्या चाहिए, Pollinator रिक्वायर है। जीनोगेमी में तो डेफिनेटली चाहिए, Pollinator रिक्वायर है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, इसमें मैक्सिमम वेरिएशन आती है। इसमें क्या आती है, मैक्सिमम वेरिएशन आती है। अच्छा, हमारे पास क्या होता है, फ्लावर्स दो तरीके के होते हैं। एक तो हमने यूनिसेक्सुअल फ्लावर, बाइसेक्सुअल फ्लावर करके बात की। एक और फ्लावर की टाइप होती है क्लोज फ्लावर और ओपन फ्लावर। तो क्लोज और ओपन फ्लावर में हम इस तरीके से लिखते हैं, ध्यान देंगे बेटा, क्लोज और ओपन फ्लावर में हम इस तरीके से लिखते हैं, ध्यान दे बेटा, आ, हम ऐसे लिखते हैं क्लिस्टोगैमस और चेस्मोगैमस। नाउ क्लिस्टोगैमस का मतलब है मेरे पास क्लोज फ्लावर, क्लिस्टोगैमस का क्या मतलब है मेरे पास क्लोज फ्लावर, चेस्मोगैमस का क्या मतलब है मेरे पास ओपन फ्लावर। आप समझ रहे हैं, क्लिस्टोगैमस का मतलब है मेरे पास क्लोज फ्लावर और चेस्मोगैमस का मतलब है मेरे पास ओपन फ्लावर। क्लिस्टोगैमस में ओनली ऑटोगेमी पॉसिबल है और ये बाइसेक्सुअल होना चाहिए बेटा, हैज टू बी बाइसेक्सुअल। आप सोचो खुद से, हैज टू बी बाइसेक्सुअल। और इसमें बेटा ऑटोगेमी, जीटनोगेमी तीनों हो सकती हैं एंड जीनोगेमी। एनसीईआरटी लिखती है कि अगर क्लोज फ्लावर है तो उसमें Pollinator नहीं चाहिए, Pollinator नॉट रिक्वायर। इस वजह से Seed सेट जो होगा वो अश्योर होता है। Seed की सेटिंग क्या होती है बेटा, अश्योर होती है। आप समझ रहे हो क्लिस्टोगैमस में। जब हम चेस्मोगैमस की बात करते हैं तो इसमें तो Pollinator चाहिए बेटा, इसको तो Pollinator देना पड़ेगा। एनसीईआरटी ने आपको बताया बेटा क्लोज फ्लावर एक्चुअल में कहां होते हैं, जहां Pollinator नहीं होते। जैसे एग्जांपल मैं लिख देता हूं, अंडरग्राउंड फ्लावर जो होते हैं ना, ये एनसीईआरटी में नहीं है, एक्स्ट्रा बता रहा हूं मैं आपको। अंडरग्राउंड फ्लावर जो है वो हमारे पास क्या होते हैं, क्लिस्टोगैमस होते हैं। अच्छा, तीन एग्जांपल एनसीईआरटी लिखती है, वायोला, कॉमेलिना और ऑक्सैलिस।
इन तीनों में मेरे पास ऑल, इनमें दोनों तरह के फ्लावर होते हैं, both cleistogamous and chasmogamous, cleistogamous and chasmogamous. खुले हुए फ्लावर भी होते हैं, पर इंश्योर करने के लिए कि भाई Seed बनेगा ही, Cleistogamous फ्लावर भी बनाए जाते हैं। ठीक है, क्लियर है बात। चलिए आगे देखते हैं बेटा, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे हम कहते हैं Pollinating agent. ना what is pollinating agent, है ना, Pollinating agent क्या है उस पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। What is pollinating agent, ठीक है, व्हाट इज Pollinating agent उस पर हम डिस्कस करेंगे। क्लियर। तो सबसे पहले आप समझिए ध्यान से बेटा, Pollinating agent का मतलब है जो Pollination करते हैं। हमारे पास एबायोटिक में एक विंड है और एक वाटर है। अब इनके पुरानी टर्म थी, याद कर लेना, अनीमोफिली कहते हैं। अनीमोफिली विंड Pollination को कहते हैं, वाटर को हाइड्रोफिली कहते हैं। उसके बाद मेरे पास बेटा बायोटिक में आते हैं मेरे पास सबसे पहले एनिमल, एनिमल के अंदर ही इंसेक्ट्स आ जाते हैं, फिर मेरे पास एंट्स वगैरह आ जाती हैं, बैट है, बर्ड है, ठीक है, बर्ड के लिए याद कर लेना मेरे पास ऑर्निथोफिली कहते हैं, ये पूछ सकता है। बैट के लिए कायरेप्टेरोफिली, इसको पूछ, मतलब ये लिखे होंगे इसमें से ऐसा कोई, है ना, क्लियर है ना। बैट है, बर्ड है, स्नेल हो गया। तो इस तरीके से कई मेरे पास बेटा बायोटिक एजेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि बायोटिक और एबायोटिक में से ज्यादा कौन करता है, तो बायोटिक ज्यादा करते हैं Pollination as compare to abiotic. पहला क्वेश्चन तो ये बनता है। दूसरा बनता है कि अमंग एबायोटिक कौन करता है, तो अमंग एबायोटिक मेरे पास मेनली, मेनली कौन करेगा बेटा, विंड। तीसरा अमंग बायोटिक, बायोटिक में देखें तो अमंग बायोटिक में हनी बी मैक्सिमम Pollination करती है, उसके बाद बटरफ्लाई मैक्सिमम Pollination. तो ये तीन क्वेश्चन बन सकते हैं यहां से, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे सबसे पहले विंड Pollination, कि विंड Pollination के क्या फीचर है। सुनना ध्यान से, देखो बेटा, विंड से पॉलन उड़ के नॉन स्पेसिफिक जाता है, तो मेरे पास क्या होना चाहिए, विंड Pollination वाले के फीचर होने चाहिए, छोटा पॉलन, स्मॉल पॉलन होना चाहिए, जो कि नॉन स्टिकी हो, लाइट हो, आप समझ रहे हो, लाइट पॉलन हो, नॉन स्टिकी हो, छोटे साइज का हो, है ना, नॉन स्टिकी हो। अच्छा, स्टिग्मा बाहर की तरफ होना चाहिए, एक्सर्टेड, और स्टाइल लॉन्ग होना चाहिए और बाहर होना चाहिए, एक्सर्टेड। फ्लावर मेरे पास बेटा, अगर फ्लावर कलरलेस होंगे, व्हाइट कलर के मतलब, और <coughs> स्मॉल होंगे तो क्लस्टर में होते हैं। सबसे जरूरी चीज विंड Pollination से जो आएगा क्वेश्चन, ध्यान रखना, ओवरी के अंदर सिंगल ओव्यूल, ये क्वेश्चन बेटा दो बार आया है, फिर आने के चांसेस हैं। मोनो ओव्यूलर ओवरी, ऐसी ओवरी जिसमें सिंगल ओव्यूल हो, ठीक है, ये फीचर होता है विंड पॉलिनेटेड का। देखो लाइट पॉलन है, नॉन स्टिकी है, नॉन स्टिकी मतलब चिपकेगा नहीं इधर उधर, उड़ के दूसरी जगह जा सकता है। दूसरा मेरे पास क्या है, एक किसका एग्जाम्पल बेटा, मेज है विंड Pollination का, क्योंकि मेज में ये जो धागे निकले रहते हैं ना, इन्हें टासल्स कहते हैं। ये टासल्स क्या होते हैं, स्टिग्मा और स्टाइल होते हैं। आप अगर देखोगे जो भुट्टा होता है ना मेज, उसमें वो जो धागे बाहर निकले रहते हैं उन्हें टासल्स कहते हैं, उससे वो पॉलन कैप्चर करते हैं। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि स्टिग्मा बड़ा होगा, फेदरी होगा, है ना। स्टिग्मा कहाँ क्या एक्सर्टेड है, फेदरी है। फेदरी मतलब पकड़ने के लिए पॉलन को, तो पॉलन को होल्ड करता है, ट्रैप करता है, ट्रैप लिख देते हैं। क्लियर? ठीक है बेटा, पॉलन को ट्रैप कर रहा है, ठीक, क्लियर। तो ये विंड Pollination के लिए बताया। अब आ जाओ जरा वाटर Pollination के लिए। <coughs> वाटर Pollination में बेटा हमारे पास क्या है, ध्यान से सुनना, मैं सारी लाइनें करा रहा हूं, एनसीईआरटी की कोई लाइन छूटेगी नहीं। <coughs> ध्यान से सुनो, वाटर Pollination में हमारे पास क्या है बेटा, सुनना ध्यान से। हम क्या करते हैं वाटर Pollination में एक चीज ध्यान रखते हैं कि <coughs> पांच ग्रुप हैं आपके पास, एक है एल्गी, एक है ब्रायोफाइट और एक टेरिडोफाइट। इनमें तो Pollination पानी से ही होती है, इन तीनों में तो Pollination किसमें होती है, पानी से, Pollination बाय वाटर इनमें पानी से होती है। जिम्नोस्पर्म में नहीं होती पानी से Pollination. एंजियोस्पर्म में तीस जनरा है मोनोकोट के। एंजियोस्पर्म में क्या होता है बेटा, सिर्फ तीस जनरा, तीस जीनस हैं मोनोकोट के जो Pollination शो करते हैं, show water pollination. Clear, water pollination, ठीक है, क्लियर है ये चीज। तो हमने क्या किया है, वाटर Pollination के लिए ध्यान रखना है कि एल्गी, ब्रायो, टेरिडो में तो पानी से ही होती है Pollination, और एंजियोस्पर्म में Pollination होती है किससे बेटा, Pollination होती है मेनली इंसेक्ट से। लेकिन तीस जनरा ऐसे हैं सिर्फ मोनोकोट के जहां वाटर से Pollination हो सकती है। अब अगर मैं बात करता हूं एक्वेटिक प्लांट में एंजियोस्पर्म की बात कर रहा हूं, तो एंजियोस्पर्म में मेरे पास बेटा ध्यान से सुनना, एंजियोस्पर्म में मेरे पास हम दो ग्रुप में एक्वेटिक प्लांट लिख रहे हैं। पहला प्लांट एक्वेटिक है, प्लांट क्या है, एक्वेटिक है, बट Pollination पानी से नहीं हो रही।
Pollination by wind और इंसेक्ट। ऐसा कैसे होता है कि फ्लावर ऊपर आ जाता है, फ्लावर पानी के सरफेस से ऊपर आ जाता है, तो विंड और इंसेक्ट Pollination करता है। इसका एग्जाम्पल हमारे पास है वाटर लिली, एग्जाम्पल है वाटर लिली, ठीक है, और वाटर हाइसिंथ, जिसे इकॉर्निया कहते हैं ना, वाटर हायासिंथ, ये इसका एग्जाम्पल है। ठीक, यहां आ जाते हैं। दूसरा मेरे पास क्या है, प्लांट एक्वेटिक है, और एक्वेटिक होने के साथ साथ उसमें Pollination पानी से हो रही है, बाय वाटर। इसमें दो ऑप्शन है, इसमें हमारे पास दो ऑप्शन है बेटा, इसमें दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है, ध्यान से देखना, फर्स्ट ऑप्शन है कि पानी के अंदर सॉरी सरफेस पर, ऑन सरफेस, ऑन सरफेस हो जाए Pollination. ऐसा किसमें हो रहा है बेटा, वेलिसनेरिया में। किसमें होता है, वेलिसनेरिया, हाइड्रीला, इनमें होता है। इनमें क्या होता है कि <coughs> मेल फ्लावर ऐसे ऊपर आ जाता है सरफेस पे, और फीमेल फ्लावर एक लॉन्ग स्टॉक से सरफेस पे होता है। देखो ध्यान से, दिस इज मेल फ्लावर जो सरफेस पर है, and this is female flower जो लॉन्ग स्टॉक से ऊपर आ जाता है। तो मैं लिख रहा हूं बेटा, मेल फ्लावर और पॉलन, और पॉलन फ्लोट करता है सरफेस पे, फ्लोट ऑन सरफेस, और वो गिर जाता है फीमेल फ्लावर पे, and fall inside female flower. अच्छा, फीमेल फ्लावर को लॉन्ग स्टॉक से बाहर लेकर आते हैं, मतलब ऊपर की तरफ, यहां पर आप देख रहे हो फीमेल फ्लावर को ऊपर लाए हैं किससे, लॉन्ग स्टॉक, इससे बाहर ले आते हैं सरफेस पे। क्लियर हो गई बात? ये चीज समझ लो। ये वेलिसनेरिया में होता है कि ये मेल फ्लावर या पॉलन पानी से बहता हुआ पैसिवली, याद रखना पैसिव मूवमेंट हो रही है, वो आ जाएगा। दूसरा ऑप्शन मेरे पास होता है बेटा, दूसरा ऑप्शन मेरे पास है अंडर वाटर। अंडर वाटर किसमें होता है, जॉस्टेरा में। अंडर वाटर किसमें होता है बेटा हमारे पास, जॉस्टेरा, जिसको सी ग्रास कहते हैं बेटा। दिमाग में रख लेना, सी ग्रास और सी वीड अलग अलग है। सी वीड रेड एल्गी का नाम है, सी ग्रास जॉस्टेरा का नाम है। अंडर वाटर में Pollination करा रहे हैं। इसमें क्या होगा, <coughs> इसमें क्या होगा बेटा, Pollination अंडर वाटर होगा और पॉलन ग्रेन रिबन शेप होता है, अंडर वाटर होता है सेम लेवल पर फ्लोट करते हैं। सेम लेवल पर क्या करते हैं बेटा, ये फ्लोट करते हैं। कौन फ्लोट करता है सेम लेवल पर? मेल फीमेल फ्लावर जो है वो सेम लेवल पर फ्लोट करते हैं, ठीक है। ये सेम लेवल पर फ्लोट कर रहे होते हैं मेल फीमेल फ्लावर, और जो रिबन शेप का पॉलन होता है इसमें। उसके अलावा बेटा हम याद रखते हैं इसमें रिबन शेप का पॉलन होता है, और इसके अलावा म्यूसिलेज की कवरिंग होती है। म्यूसिलेज की क्या होती है? कवरिंग होती है। बेटा मुझे एक मिनट दो, पानी पीने दो जी, हेल्थ का थोड़ा सा है भी। ठीक है, क्लियर है। आगे देखो बेटा, अब ये देखो Pollinating agent, विंड Pollination, ठीक है, वाटर Pollination जिसमें हमने कैसे बना दिया, ऑन सरफेस पे हमने वेलिस्नेरिया बना दिया, ठीक है, और अंडर वाटर में जोस्टेरा बना दिया। तो pollination under water same level पे फ्लोट कर रहे हैं, रिबन शेप पॉलन रहेगा, म्यूसिलेज की कवरेज। अच्छा, म्यूसिलेज से अनवेटिंग होती है, डूबता नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ जरा बायोटिक एजेंट पे बात करते हैं। देखो बायोटिक एजेंट कौन होते हैं बेटा, हमारे पास कौन कौन हो सकते हैं, ध्यान से देखना। हमारे पास बायोटिक एजेंट में एक तो इंसेक्ट हो सकते हैं, है ना। तो इंसेक्ट Pollination के जो फ्लावर होंगे उनमें क्या क्या होगा, आप, आप सोचो ध्यान से। सबसे पहले तो उसमें कलर होगा, नेक्टर होगा, ऑर्डर होगा, है ना। नेक्टर होगा, कलर होगा, ऑर्डर होगा, ये चीज याद रहेगी आपको। उसके बाद स्टिकी पॉलन होंगे। पॉलन कैसे होंगे? स्टिकी होंगे। दूसरी चीज बेटा, फ्लाइज और बीटल जिसको पॉलिनेट करती है, फ्लाइज और बीटल जिसे पॉलिनेट करती है, उन फ्लावर्स में फाउल ऑर्डर होता है। क्या होता है? Foul odour. अच्छा, अगर फ्लावर छोटे हैं तो क्लस्टर में होते हैं, फ्लावर इन क्लस्टर, ताकि इंसेक्ट को दिख जाए। अगर छोटे होंगे तो क्लस्टर में होंगे, ठीक है। इंसेक्ट की बात कर रहा हूं आपको। फ्लाइज और बीटल फाउल ऑर्डर वाले फ्लावर को पॉलिनेट करती है। मेन इंसेक्ट कौन से हैं बेटा जो पॉलिनेट करते हैं? मेन इंसेक्ट, मेन इंसेक्ट में बेटा मेरे पास है, आपके पास बी है, बी मेन है, ठीक है। अदर इंसेक्ट कौन से हैं? मेन Pollinator कौन है? बी। बटरफ्लाई कर सकता है, ठीक है, बटरफ्लाई बीटल, मॉथ, वास्प, है ना, एंड्स, ये इंसेक्ट्स हैं जो Pollination करते हैं, ठीक है। मेन बेटा नेक्टर देखो, मैं मैं आप एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी है, आप पढ़ना उसे। इंसेक्ट जो होता है कलर और ऑर्डर की तरफ जाता है, नेक्टर उसे वहां मिलता है। नेक्टर से वो अट्रैक्ट नहीं होता, अट्रैक्ट होता है वो कलर और ऑर्डर की वजह से। क्लियर है, याद रहेगा, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट देखो, ये मेरे पास हो गया इंसेक्ट, ठीक है, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट हो गया, यहां पे हो गया इंसेक्ट, ठीक है। इंसेक्ट के बाद नेक्स्ट है हमारे पास, <coughs> सुनना ध्यान से बेटा, आफ्टर that insect हमारे पास हम क्या देख रहे हैं, अब बैट और बर्ड को देख लेते हैं, बैट और बर्ड को कंपेयर कर लेते हैं। <coughs> देखो बैट का फ्लावर भी लार्ज साइज का होता है और बर्ड का भी मेरे पास लार्ज साइज होता है, लेकिन बैट वाले में स्ट्रॉन्ग ऑर्डर होती है, हमेशा याद रखना बेटा, बैट वाले में स्ट्रॉन्ग ऑर्डर होती है, बर्ड वाले में बेटा आ, मतलब ब्राइट कलर होता है। अगर आप ध्यान से देखो कि बैट वाला डल कलर होगा, बैट को कलर नहीं दिखेगा ना, डल कलर होगा, ठीक है, और इसमें ऑर्डर नहीं होती, स्मेल नहीं होती। नेक्टर दोनों में होता है, दोनों में हमारे पास क्या होगा, नेक्टर प्रेजेंट होगा, इसमें भी नेक्टर प्रेजेंट है और इसमें भी नेक्टर प्रेजेंट है, ठीक है, इसमें भी नेक्टर प्रेजेंट है और इसमें भी नेक्टर प्रेजेंट है। क्लियर है, ये चीज समझ में आ रही है बेटा, ये चीज समझ में आ रही है। तो ये बैट हो गया और ये बर्ड हो गया, क्लियर है। यहां पर लार्ज साइज फ्लावर है, सुन ले ध्यान से बेटा, यहां पर लार्ज साइज फ्लावर है, यहां लार्ज साइज फ्लावर है, strong odour, bright odour, dull colour, odour absent, nectar present, nectar present, ये हमने कर लिया। यहां तक समझ में आ रही है। ये हो गया हमारे पास किसके लिए, बैट और बर्ड के लिए। इसके अलावा बेटा अदर एजेंट कौन से हैं आपके पास? अदर एजेंट में बेटा हमारे पास आ जाते हैं, मान लो लिजर्ड्स हैं, गार्डन लिजर्ड लिखा हुआ है जो Pollination करते हैं, बायोटिक में बता रहा हूं। गैको लिजर्ड होती है एक, उसके बाद लेम्यूर होता है, है ना, लेम्यूर, है ना। ये मतलब आप देख रहे हो ये बायोटिक एजेंट्स हैं। आगे चलते हैं जरा फटाफट से, रिवॉर्ड्स फॉर Pollinator की बात करते हैं, ठीक है। रिवॉर्ड्स फॉर Pollinator की बात करेंगे हम लोग कि Pollinator क्या रिवॉर्ड देता है, इस पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो क्या होता है ये एग्जैक्टली, इस पे हम बात करते हैं, रिवॉर्ड्स फॉर Pollinator. ध्यान से देखना बेटा। <coughs> कि Pollinator कौन कौन से रिवॉर्ड देता है। मेरी बात सुनो ध्यान से, मतलब प्लांट कौन से रिवॉर्ड देता है Pollinator को। एक्चुअल में एनसीईआरटी लिखती है टू एंश्योर रेगुलर विजिट, समझना इस बात को, to ensure regular visit of क्या, इंसेक्ट, रिवॉर्ड चाहिए, to ensure regular visit of insect pollinator कुछ रिवॉर्ड्स चाहिए होते हैं ताकि इंसेक्ट आता रहे, सम रिवॉर्ड। देखो पहला रिवॉर्ड तो वो होता है कि भाई खाने के लिए नेक्टर मिल जाए, जिसे हम लिखते हैं एडिबल नेक्टर, ऐसा नेक्टर जो खाने के लिए हो, ठीक है, वो पहला रिवॉर्ड है, ठीक है। दूसरा क्या होता है बेटा, इन सम प्लांट, सम प्लांट मेरे पास क्या होगा, एडिबल पॉलन होते हैं, एडिबल क्या होंगे, पॉलन होंगे, क्लियर। इन सम प्लांट मेरे पास क्या है, एडिबल पॉलन है। आप समझो ध्यान से, मेरे पास एडिबल नेक्टर है, ठीक है, क्लियर, और सम प्लांट में मेरे पास क्या होगा, एडिबल पॉलन होगा। सम प्लांट में क्या होगा हमारे पास, एडिबल पॉलन होगा, और यहां हमारे पास क्या है, एडिबल नेक्टर है, ठीक है, क्लियर। तीसरी चीज क्या होती है बेटा, space for egg laying, space for egg laying, egg lay करने के लिए जगह दी जाती है। मतलब जैसे मान लो कुछ बड़े बड़े फ्लावर्स होंगे, उसमें जगह होगी एग ले करने के लिए। जैसे एग्जांपल देखते हैं, हमारे पास एक फ्लावर है जिसको छह फीट का होता है, उसका नाम अमोर्फोफेलस है। अमोर्फोफेलस मेरे पास सिक्स फीट का फ्लावर है, आप समझ रहे हैं, वो छह फीट का है हमारे पास, ठीक है, उसमें जगह होती है एग ले करने के लिए। ऐसे ही मेरे पास एक यूका प्लांट है बेटा, यूका प्लांट और मॉथ के बीच का इंटरेक्शन है, जिसमें यूका प्लांट का, यूका प्लांट क्या देता है, स्पेस देता है एग ले करने के लिए, स्पेस फॉर एग लेइंग, ठीक है, स्पेस फॉर एग लेइंग देता है। दूसरा क्या है मेरे पास, यूका प्लांट मॉथ के साथ, ठीक है, यूका प्लांट हमारे पास मॉथ के साथ स्पेस दे रहा है एग ले करने के लिए, क्लियर, यहां तक समझना इस बात को, ठीक है, क्लियर है ये चीज, ठीक है। उसके बाद की हम बात कर रहे हैं, उसके बाद की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, यूका प्लांट और मॉथ। उसके बाद हमारे पास क्या होगा, मॉथ के लिए है, मॉथ जो होगा, ठीक है, मॉथ जो हमारे पास है वो क्या कर रहा है बेटा, आप समझे ध्यान से, यूका प्लांट एंड मॉथ जो है, यूका प्लांट स्पेस दे रहा है एग ले करने के लिए, मॉथ क्या कर रहा है, आप समझो इस बात को, मॉथ क्या करता है, एग ले करता है और Pollination करता है, <coughs> Pollination करता है बेटा मेनली, ठीक है, और वो वहां पर एग ले करता है और एनसीईआरटी लिखती है कि उसका लार्वा बाहर आ जाता है। आप समझना, लार्वा कम आउट, उस मतलब ओवरी के अंदर, जैसे आप देखो ये पिस्टिल है मान लो, इस पिस्टिल के अंदर जो मॉथ होता है ना, अपनी एक टेल जैसी चीज होती है, उससे यहां एग ले कर देता है, तो जो एग है वो लार्वा बाहर आ जाता है बिफोर Fruit डेवलप। इस पिस्टिल से Fruit डेवलप करे उससे पहले लार्वा बाहर आ जाता है। तो यूका प्लांट को क्या फायदा होता है, Pollination. मॉथ को जगह मिलती है एग ले करने के लिए और उसका लार्वा उसके पॉलन भी खाता है, किसके, यूका प्लांट के, तो दोनों को बेनिफिट है। तो ये रिवॉर्ड्स हैं बेटा Pollinator के लिए। एक चीज लिखी हुई है, देखो मैं आपको एक चीज बता देता हूं। हम बर्ड्स में दो बर्ड्स के नाम लिखते हैं, सनबर्ड और हमिंग बर्ड। इनमें से क्या होता है बेटा, कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं कि जो दूर से पॉलन खा लेते हैं लेकिन Pollination नहीं करते, इसलिए इन्हें कई बार नेक्टर रॉबर कहते हैं। इन्हें हम क्या नाम देते हैं, नेक्टर रॉबर, ठीक है। क्या वर्ड यूज करते हैं, नेक्टर रॉबर यूज करते हैं। अब हम एक टॉपिक देख रहे हैं जिसका नाम Out Breeding Devices है। अब ये Out Breeding Devices क्या टॉपिक है, आप समझो ध्यान से। होता क्या है बेटा, प्लांट्स के अंदर मान लो बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। मैं आपको एक चीज लिखता हूं यहाँ पे, मैक्सिमम फ्लावर मेरे पास क्या है, मैक्सिमम फ्लावर बाइसेक्सुअल है, मैक्सिमम प्लांट में बाइसेक्सुअल फ्लावर है, जिसकी वजह से ऑटोगेमी होती है। क्या होती है, ऑटोगेमी। अगर अगर ऑटोगेमी होती है, ध्यान से सुनेंगे, ऑटोगेमी होती है, आप समझना इस बात को, मैक्सिमम फ्लावर हमारे पास बाइसेक्सुअल फ्लावर हैं, जिसकी वजह से हमारे पास क्या होती है, ऑटोगेमी होती है। अगर ऑटोगेमी हो रही है, ऑटोगेमी हो रही है, आप समझे ध्यान से, मैक्सिमम फ्लावर हमारे पास बाइसेक्सुअल हैं और जिसकी वजह से ऑटोगेमी होती है। ऑटोगेमी जब हो रही है उसकी वजह से होमोजाइगोसिटी बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है बेटा, होमोजाइगोसिटी। आपको पता है होमोजाइगस कैरेक्टर इंक्रीज होते हैं और हार्मफुल कैरेक्टर होमोजाइगस होते हैं। हार्मफुल ट्रेट जो होती है ना हमारे पास, हार्मफुल ट्रेट जो होती है वो रिसेसिव और होमोजाइगस होती है, एंड होमोजाइगस। इसका मतलब यह हुआ, इसका मतलब यह हुआ, this means, this means continuous autogamy से, कॉन्टिन्यूअस ऑटोगैमी से हमारे पास क्या होगा, हार्मफुल ट्रेट एक्सप्रेस करेगी। हार्मफुल ट्रेट क्या करेगी, एक्सप्रेस करेगी। आप समझना ध्यान से, हमने यहां पर क्लियरली लिखा है कि autogamy, this means continuous autogamy से हमारे पास हार्मफुल ट्रेट जो है वो एक्सप्रेस करेगी, वो दिखेगी कंटिन्यूअसली ऑटोगैमी से, ठीक है, हार्मफुल ट्रेट दिखेगी। इसे हम क्या बोलते हैं, आप समझना इस बात को। अगर हार्मफुल ट्रेट दिख रही है कॉन्टिन्यूअस ऑटोगैमी से, आप सोचो इस बात को, कॉन्टिन्यूअस ऑटोगैमी से हार्मफुल ट्रेट दिख रही है तो इससे क्या हो रहा है बेटा, नुकसान हो रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्लांट को कोई मैकेनिज्म इवॉल्व करना पड़ेगा ऑटोगैमी ना हो। उन सारे तरीकों को Out Breeding Devices कहते हैं, मतलब होमोजाइगोसिटी ना बढ़े। So plant should evolve some mechanism to avoid autogamy. Autogamy को अवॉइड करने के लिए उन्हें कुछ मैकेनिज्म इवॉल्व करना पड़ेगा, जो <coughs> जिसे हम क्या बोलते हैं, Out Breeding Devices बोलते हैं। जिसे हम क्या बोलते हैं, Out Breeding Devices बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है ये चीज? तो हमने यहां पर बिल्कुल आपको बोल दिया कि प्लांट को कोई मैकेनिज्म इवॉल्व करना पड़ेगा टू अवॉइड ऑटोगैमी, उसे हम क्या बोलते हैं, Out Breeding Devices बोलते हैं। यहां तक समझ में आ रही है? तो <coughs> Out Breeding Devices बोलेंगे बेटा। अब देखो क्या क्या है Out Breeding Devices, एग्जाम्पल देखना कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले, सबसे पहले क्या करो बेटा, डिफरेंट टाइम ऑफ मैच्योरिटी कर दो। Different time of maturity of anther और स्टिग्मा। एंथर और स्टिग्मा की हमारे पास मैच्योरिटी का टाइम अलग-अलग कर दो, ठीक है। डिफरेंट टाइम ऑफ मैच्योरिटी हमारे पास किसकी, एंथर और स्टिग्मा की अलग-अलग टाइम है मैच्योरिटी का। क्लियर है ये चीज, सही है ये चीज? हाँ, ये हो गया मेरे पास different time of maturity of anther और स्टिग्मा, ये कर दिया हमने। दूसरा क्या कर सकते हैं बेटा, उससे क्या होगा, ऑटोगैमी नहीं होगी। दूसरा क्या होगा मेरे पास बेटा, पोजीशन अलग-अलग हो, पोजीशन डिफरेंट हो, है ना। मतलब जैसे मान लो ये फ्लावर है, तो यहां अगर पिस्टिल है तो एंथर की पोजीशन दूर है उससे, ठीक है, पोजीशन डिफरेंट हो। दूसरा ये कर सकते हैं। तीसरा हम क्या कर सकते हैं बेटा, थर्ड क्या कर सकते हैं, यूनिसेक्सुअल फ्लावर। यूनिसेक्सुअल फ्लावर जिसको एनसीईआरटी डायोशी लिखती है, क्या लिखती है, डायोशी। ध्यान से सुनना, इसको लिखती है डायोशी।
डायोशी मतलब डायोशियस फ्लावर, यूनिसेक्सुअल फ्लावर, ये भी कर सकते हैं। अगर फ्लावर यूनिसेक्सुअल होगा, जैसे एग्जांपल यहां पर दिया हुआ है कैस्टर और मेज, प्लांट बाइसेक्सुअल है, तो कैस्टर और मेज क्या करेगा बेटा, अवॉइड करेगा autogamy but not geitonogamy, not geitonogamy. और लेकिन अगर आप पपाया की बात करें जिसमें प्लांट ही यूनिसेक्सुअल होता है, पपाया प्लांट यूनिसेक्सुअल है बेटा, तो not allow both auto and geitonogamy, auto भी नहीं करने देगा और जीटनो भी नहीं करने देगा। तो ये वाला बढ़िया है, तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर बना सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिसे आप कहते हैं self incompatibility. What is meaning of self incompatibility? Self incompatibility का मतलब होता है कि आप खुद के पॉलन को रिजेक्ट कर दो। देखो मैं आपको टर्म क्लियर करता हूं। कंपैटिबल का मतलब होता है एक्सेप्ट होना, इनकम्पैटिबल का मतलब है रिजेक्ट होना और खुद के पॉलन को रिजेक्ट करना। तो खुद का pollen, pollen from same anther is rejected, उसको हमने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। पॉलन फ्रॉम सेम एंथर हम क्या करेंगे, उसको रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसको हमने क्या बोला, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी बोला, मतलब पॉलन हमने फ्रॉम सेम एंथर हमने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, उसे हमने क्या बोल दिया, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी बोल दिया, ठीक है। तो आप एक चीज समझे बेटा, और एनसीईआरटी लिखती है ये जेनेटिक मैकेनिज्म है। अगर ये जेनेटिक मैकेनिज्म है तो इसका मतलब ये क्या नहीं होने देगी, not allow autogamy and geitonogamy. तो ऑटोगेमी और जीटनो दोनों रोक सकती है ये। तो ये बेस्ट मैकेनिज्म है इनमें, है ना, क्योंकि ये जीन्स के थ्रू काम हो रहा है, सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी। तो ये चार तरीके हैं जो आउटब्रीडिंग प्रमोट करते हैं। और अगर आप ध्यान से देखो बेटा, हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है जो, अ, हम लोग आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं जिसे, जिसमें हम क्या करते हैं, आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन करते हैं। तो उसमें भी हमारे पास कुछ तरीके होते हैं कि हम अपनी मर्जी से Pollination कर लेते हैं, मतलब अपनी मर्जी से कैसे करते हैं। देखो हमारे पास दो टेक्निक आपने यहाँ पे समझनी है आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में। एक है बैगिंग। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में दो टेक्निक समझनी है बेटा आपने। एक आपने बैगिंग समझनी है और एक होती है इमेस्कुलेशन। इमेस्कुलेशन किसमें करते हैं, जब बाइसेक्सुअल फ्लावर होता है, ये रिमूवल ऑफ एंथर होता है बेटा। इसमें क्या करते हैं, एंथर हटा देते हैं।
और बैगिंग क्या होता है, ये कवर करते हैं स्टिग्मा को बिफोर और आफ्टर Pollination. बिफोर और आफ्टर Pollination अगर आप कवर कर रहे हो तो उसे मैं क्या कह रहा हूं बेटा, उसे मैं क्या कह रहा हूं, बैगिंग कह रहा हूं। तो बैगिंग करते हैं, इमेस्कुलेशन करते हैं। आप, आप एक चीज समझना, अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल है तो मुझे दोनों करना पड़ेगा। ये पूछा जाता है ऐसे, बाइसेक्सुअल है तो मैं बैगिंग भी करता हूं क्योंकि मैं अपने मर्जी का पॉलन डालना चाह रहा हूं, और इमेस्कुलेशन भी करता हूं। लेकिन अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, मान लो फीमेल फ्लावर है अगर, तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर में सिर्फ बैगिंग करते हैं, इमेस्कुलेशन की जरूरत नहीं है, ओनली बैगिंग। ठीक है, सिर्फ बैगिंग करेंगे। आ जाओ नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं बेटा Pollen Pistil Interaction पे, ध्यान देना। नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं Pollen Pistil Interaction. अब ये Pollen Pistil Interaction क्या है, आपको बहुत ध्यान से सुनना है मेरी बात को, ठीक है। Pollen Pistil Interaction क्या है, इसको बहुत ध्यान से सुनना है कि होता क्या है बेटा कि एक बार पॉलन स्टिग्मा पे गिर गया, वहां से लेकर कौन से सारे इवेंट हैं उसको हम Pollen Pistil Interaction कहते हैं। तो it involve all event, all event after pollination till entry, till entry of pollen tube किसके अंदर, इन ओव्यूल। ओव्यूल के अंदर तक के सारे इवेंट को एंट्री करेगी पॉलन ट्यूब, उसको हम Pollen Pistil Interaction कहते हैं। इसमें सबसे पहला इवेंट होता है pollen on stigma, pollen stigma पर है। अब ध्यान से सुन लो बेटा क्या हो सकता है, दो ऑप्शन है, या तो पॉलन रिजेक्ट हो जाएगा, आप समझ रहे हो, पॉलन क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो सकता है। वो कब रिजेक्ट होगा, पहला अगर वो सेल्फ इनकम्पैटिबल हो तब रिजेक्ट हो जाएगा, दूसरा डिफरेंट स्पीशीज का हो, अलग-अलग स्पीशीज का हो तब वो रिजेक्ट हो जाएगा। आप समझो इस चीज को बेटा, पॉलन हमारे पास दो कारण से रिजेक्ट हो सकता है। पहला हमने बोला कि <coughs> सेल्फ इनकम्पैटिबल हो, और दूसरा हम लोग क्या कर सकते हैं, डिफरेंट स्पीशीज का अगर पॉलन हो तो वो रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है, वो रिजेक्ट हो सकता है। दूसरा हम लिख सकते हैं बेटा पॉलन एक्सेप्ट हो गया, तो पॉलन जब एक्सेप्ट होगा तो वो सेम स्पीशीज का होगा, और क्या होगा, कंपैटिबल होगा। आपसे अगर पूछा जाए कि मुझे कोई मिनरल बताओ जो पॉलन जर्मिनेशन में हेल्प करता है, तो आप लिखोगे बोरोन। बोरोन हेल्प करता है पॉलन जर्मिनेशन में। किसमें हेल्प करता है? पॉलन जर्मिनेशन में। और एनसीईआरटी लिखती है कि एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन, एक्सेप्टेंस और रिजेक्शन किस पे डिपेंड करता है? Due to chemical dialogue. Chemical dialogue किसके बीच में? Between pollen tube and stigma. समझ रहे हो? <coughs> पॉलन ट्यूब और स्टिग्मा के बीच में एक तरीके का केमिकल डायलॉग है। समझ रहे हैं इस बात को? तो हमने यहां पर बिल्कुल किया कि एक्सेप्टेंस और rejection, it is due to chemical dialogue between pollen tube and stigma. Pollen tube और स्टिग्मा के बीच में एक केमिकल रिएक्शन है, एक केमिकल रिएक्शन है, इस वजह से हमारे पास क्या हो रही है, या तो एक्सेप्टेंस हो रही है या रिजेक्शन हो रही है। अब मेरी बात सुनना, एक और पॉइंट। मान लो पॉलन ट्यूब बन गई, पॉलन ट्यूब जब ग्रो करती है वो कहां से बाहर आती है? Come out from in from germ pore. वो जर्म पोर से बाहर आती है और किससे डेवलप करती है? Develop from intine. Develop from हमारे पास किससे डेवलप करती है बेटा? इंटाइन से डेवलप करती है। अब जरा आगे की कहानी समझना, ध्यान से देखना बेटा, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। देखो यहां पर एनसीईआरटी ने एक बात बोली और यहां से क्वेश्चन बन जाता है। मान लो आपके पास ये स्टिग्मा है, अगर Pollination मेरे पास तीन सेल स्टेज में हुआ था, मतलब अगर तीन सेल स्टेज में Pollination हुआ था, तो उस समय क्या होगा कि जो पॉलन ट्यूब होगी, पॉलन ट्यूब के स्टार्टिंग में, देखो मैं ये पॉलन ट्यूब बना रहा हूं, ये जो पॉलन ट्यूब होगी, मैं थोड़ा ब्रॉड कर देता हूं इसको, इसके स्टार्टिंग में वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस होगा और पीछे मेरे पास दो मेल गैमेट होंगे, दो मेल गैमेट होंगे, क्योंकि Pollination कितनी स्टेज में हुई है? थ्री सेल स्टेज में। लेकिन अगर Pollination कितनी सेल स्टेज में हुई होती? Pollination in two cell stage, अगर टू सेल स्टेज में Pollination हुई होती तो मेरे पास क्या होता, आप देख लो इस चीज को, मेरे पास ये हुआ होता कि इस पॉलन ग्रेन से मेरे पास ये पॉलन ट्यूब बनी होती, तो इसमें वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस होता और पीछे क्या होता बेटा मेरे पास जनरेटिव सेल की जगह मैं लिखता यहां जनरेटिव सेल का न्यूक्लियस है।
आपको यह समझ में आना चाहिए बेटा, जनरेटिव सेल का न्यूक्लियस होता पीछे, अगर दो सेल में हुई होती Pollination, तो आपको ये क्लियर दिमाग में रखना है कि ये जो एक डिवीजन होनी है इसमें, देखो हमेशा याद रखो मुझे कितने सेल चाहिए, तीन चाहिए। एक चाहिए जनरेट वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस जो सबसे आगे चलेगा पॉलन ट्यूब में, और पीछे दो मेल गैमेट चाहिए। तो जो दो मेल गैमेट चाहिए इसमें तो स्टार्टिंग से हैं, इसमें स्टिग्मा में ही डिवीजन हो जाती है। इसका मतलब क्या होगा कि nucleus of generative cell divide करेगा किसमें, डिवाइड इन स्टिग्मा। किसमें डिवाइड करेगा बेटा, स्टिग्मा में डिवाइड करेगा। वो किसमें डिवाइड करेगा, स्टिग्मा में डिवाइड करता है। आप समझे ध्यान से। तो मेरे पास क्या होता है, न्यूक्लियस ऑफ जनरेटिव सेल जो है वो डिवाइड करता है किसमें, स्टिग्मा में डिवाइड कर जाता है। किसमें डिवाइड, ये क्वेश्चन पूछेगा कि अगर दो सेल स्टेज में Pollination हुई है तो वो डिवाइड कब करेगा, तो आपने याद रखना है स्टिग्मा में डिवाइड करेगा। अब देखो जरा, हम बात करते हैं ग्रोथ ऑफ पॉलन ट्यूब की। ग्रोथ ऑफ पॉलन ट्यूब, अब पॉलन ट्यूब किसमें ग्रो करेगी बेटा, ग्रो करेगी स्टाइल में। किसमें ग्रो करेगी, स्टाइल में। स्टाइल हमारे पास दो टाइप का है, एक होता है होलो और एक होता है सॉलिड। आप समझना ध्यान से, होलो स्टाइल मैक्सिमम प्लांट में होता है। अब याद रखना बेटा, जब पॉलन ट्यूब ग्रो करेगी ऐसे तो उसके टिप में किसका न्यूक्लियस है, वेजिटेटिव सेल का, और पीछे दो मेल गैमेट होते हैं। और वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस क्या करता है, इसकी ग्रोथ में मदद करता है। और स्टाइल दो तरह का होता है जिसमें पॉलन ट्यूब ग्रो करती है। सॉलिड वाले में बेटा ट्रांसमिशन टिश्यू होता है, 2016 का क्वेश्चन है ये, ट्रांसमिशन टिश्यू होता है, ट्रांसमिशन टिश्यू या कंडक्शन टिश्यू। और ये जो ग्रोथ होती है वो कीमोट्रॉपिक मूवमेंट होती है। कौन सी मूवमेंट होगी, कीमोट्रॉपिक, ठीक है, कीमोट्रॉपिक। एक बार बेटा वो चेंज कर लें माइक, कीमोट्रॉपिक मूवमेंट होती है। एक सेकेंड बेटा प्लीज।
ठीक है, तो हमारे पास, इस चीज को समझेंगे, हमारे पास कीमोट्रोपिक मूवमेंट हमने यहाँ पे लिखी हुई है, है ना, कीमोट्रोपिक मूवमेंट। ठीक है, तो ग्रो हो रहा है किसमें, स्टाइल में। ठीक है, स्टाइल दो टाइप का, होलो और सॉलिड। क्लियर है, यहां तक समझ में आ रही है? <coughs> अब नेक्स्ट देखें बेटा ध्यान से। अब हम यहां से थोड़ा सा <coughs> अब इस चीज को समझेंगे कि पॉलन ट्यूब की एंट्री कैसे होगी। देखो अगला स्टेप होगा पॉलन ट्यूब की एंट्री। अगर आपको मेरी पूरी बात समझ आ गई है तो मैं क्या पढ़ा रहा हूं, देखो पॉलन ट्यूब इसमें स्टाइल में ऐसे ग्रो करते हुए आई है, इस तरीके से ग्रो करते हुए आई है। इसके स्टार्टिंग में वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस है और दो मेल गैमेट ये रहे, और ये मेरे पास एम्ब्रियो सैक है बेटा, ये सिनर्जिड्स हैं ऐसे, और ये एग सेल है, और ये दोनों सिनर्जिड्स हैं, देख रहे हो, दिस इज साइनर्जिड्स। ठीक है, और ये मेरे पास सेंट्रल सेल है, ये जिसको हम क्या बोल रहे हैं, सेंट्रल सेल, और यहां पर ये दोनों पोलर न्यूक्लियाई हैं। ये यहां पर क्या है बेटा, पोलर न्यूक्लियाई है। अब ये पॉलन ट्यूब यहां से एंटर करेगी। ठीक है, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि पॉलन ट्यूब किसी एक सिनर्जिड में एंटर करती है। तो pollen tube enter, pollen tube enter into one of the synergid, किसी एक साइनर्जिड में क्या करती है, एंटर करती है। समझ लें ध्यान से। तो पॉलन ट्यूब हमारे पास क्या है, किसी एक साइनर्जिड में क्या करती है, एंटर करती है। ठीक है, किसी एक साइनर्जिड में एंटर करेगी एंड रिलीज करेगी, रिलीज बोथ मेल गैमेट, दोनों मेल गैमेट को उसी में रिलीज करेगा। ठीक है, दोनों मेल गैमेट को यहां रिलीज कर देगा, इसमें, इसमें सिनर्जिड में एक मेल गैमेट यहां चला जाएगा और एक यहां। देखो ये जो वेजिटेटिव सेल का न्यूक्लियस है ना यहां पर, ये तो डीजनरेट कर जाएगा। पॉलन ट्यूब क्या करती है, ये दोनों मेल गैमेट जो हैं उसको किसी एक सिनर्जिड में रिलीज करेगी। एक सेंट्रल सेल में चला जाएगा मेल गैमेट और दूसरा चला जाएगा एग सेल में, और वो कौन सा सिनर्जिड होगा जो टूट रहा होगा। तो यहां तक याद रहेगा कि पॉलन ट्यूब टूटते हुए सिनर्जिड में एंटर करेगी और दोनों मेल गैमेट रिलीज करेगी, एक सेंट्रल सेल में चला जाएगा और एक चला जाएगा इसमें। तो एक करेगा ट्रिपल फ्यूजन, दूसरा करेगा सिनगैमी। तो ये चीज हमें यहां पर दिमाग में रखनी है। तो Fertilisation में आप क्या लिखोगे बेटा, आप ये लिखोगे कि one male gamete, one male gamete जो एग सेल में आया है।
One male gamete fuse with nucleus of egg cell, उसको हम नाम देते हैं सिनगैमी। उसको हम क्या नाम देते हैं बेटा? सिनगैमी नाम देते हैं, ठीक है। Another male gamete, another male gamete fuse with, ध्यान सुनो बेटा, another male gamete fuse with two nuclei of central cell, उसको नाम देते हैं ट्रिपल फ्यूजन। बेटा कई बार बच्चे कंफ्यूज करते हैं कि इसमें कितने गैमेट इन्वॉल्व हैं, देख लो एक मेल गैमेट ये इन्वॉल्व है और फीमेल गैमेट ये इन्वॉल्व है, उसके अलावा एक मेल गैमेट इन्वॉल्व है, टोटल तीन ही गैमेट इन्वॉल्व होते हैं, दो मेल गैमेट और एक <coughs> फीमेल गैमेट, ठीक है। एग, इनको हम गैमेट नहीं मानते सेंट्रल सेल के न्यूक्लियस को, तो इसे हम क्या बोलते हैं? ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। सिनगैमी प्लस ट्रिपल फ्यूजन, इसको हम नाम देते हैं डबल Fertilisation. और याद रखना बेटा, डबल Fertilisation जिम्नोस्पर्म में नहीं होता। डबल Fertilisation सिर्फ किसका फीचर है? हमारे पास एंजियोस्पर्म में होता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है neet में कि डबल Fertilisation जिम्नोस्पर्म में होता है कि नहीं, तो उसमें नहीं होता, एंजियोस्पर्म में होता है। और ये किसने डिस्कवर किया था? नवाशीन साइंटिस्ट का नाम नहीं करना आपने, बस ये याद रखो कि सिनगैमी और ट्रिपल फ्यूजन दो तरह से होगा। और हमारे पास फाइनली क्या बनेगा देखना बेटा, हमारे पास फाइनली क्या बनेगा एक चीज दिखा देते हैं आपको फटाफट से, देखो फाइनली हमारे पास क्या बनेगा, एक सेकंड देखें, देखो बेटा, हाँ हमारे पास क्या होगा, ये जो एम्ब्रियो सैक होगा इसमें डबल Fertilisation हो चुकी है, तो यहां पर मैंने पोजीशन चेंज कर दी, एग सेल जाइगो, मतलब पहले नीचे था ऊपर कर दिया मैंने, ये जाइगोट आ जाएगा, जाइगोट टू एन है। और ये कौन सा एंड है? माइक्रोपाइल, क्योंकि पॉलन ट्यूब वहीं से एंटर करती है, माइक्रोपाइल। यहां पर वो एंटीपोडल डीजनरेट कर रहे होंगे, डीजनरेटिंग एंटीपोडल, ठीक है, डीजनरेटिंग एंटीपोडल। यहां पर क्या आएगा भाई, यहां देख लो जरा, ये पोलर न्यूक्लियाई है, कितने पोलर न्यूक्लियाई? दो, ठीक है। ये डीजनरेटिंग सॉरी पोलर न्यूक्लियाई की जगह क्या आ गया बेटा, ये तो फ्यूज हो चुका है ना, तो यहां पर जो न्यूक्लियस आएगा उसका नाम पीएन है, पीएन थ्री एन न्यूक्लियस होता है, इसे कहते हैं प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। तो प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस आ जाएगा यहां पे, और ये सिनर्जिड यहां डीजनरेट कर जाएंगे, डीजनरेटिंग सिनर्जिड, ठीक। अच्छा, ये सेंट्रल सेल है बेटा, दिस इज सेंट्रल सेल। तो सेंट्रल सेल जो है उसको हम नाम बदल देंगे उसका, उसको लिख देंगे primary endosperm cell, primary endosperm cell. तो अगर मैं आपसे कहूं कि जो फीमेल गैमेटोफाइट था पहले उसमें कितने सेल थे, आप कहोगे सर सेवन सेल थे, आठ न्यूक्लियस थे, सेवन सेल थे। लेकिन आफ्टर Fertilisation मेरे पास सिर्फ दो सेल बचे हैं, दो सेल बचे हैं आफ्टर Fertilisation. और कौन से दो सेल बचे हैं? एक है जाइगोट और दूसरा है पीईसी, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल जो एंडोस्पर्म बनाएगा। अब हमें क्या करना है बेटा, पोस्ट Fertilisation चेंजेस की बात करनी है, जिसमें हमारे पास Embryo Development होगी, Endosperm Development होगी, ये चीज देखनी है हमने, ठीक है। तो Endosperm Development क्या है, ध्यान से सुनेंगे बेटा। Endosperm Development क्या है, बहुत ध्यान से सुनो। हम ये समझते हैं, इसको आपने समझना है बहुत ध्यान से कि एंडोस्पर्म जो होता है एक ट्रिप्लॉइड टिश्यू होता है और ये एक न्यूट्रिटिव टिश्यू है। न्यूट्रिटिव टिश्यू का मतलब होता है कि ये जाइगोट से एम्ब्रियो बनाने तक का खाना देता है। जाइगोट से अगर आपको एम्ब्रियो बनाना है तो मेरे पास खाना कौन देता है? एंडोस्पर्म देता है। तो जाइगोट टू एम्ब्रियो के लिए जो फूड है वो एंडोस्पर्म प्रोवाइड करता है, food provided by endosperm. Clear है? इसको हमने एंडोस्पर्म लिख दिया, ठीक हो गई बात, ठीक है। फूड प्रोवाइडेड बाय एंडोस्पर्म, हमने एंडोस्पर्म लिख दिया। अब हमने यहां पर क्या बोला, हमने फूड प्रोवाइडेड बाय एंडोस्पर्म लिख दिया, ठीक है, क्लियर है ये चीज, ठीक। अब हम यहां पर क्या बोल रहे हैं इसको समझना ध्यान से। <coughs> फूड प्रोवाइडेड बाय एंडोस्पर्म, हम ये लिख रहे हैं बेटा कि before zygote divide, before zygote divide हमारे पास एंडोस्पर्म डिवीजन स्टार्ट हो जाती है। एंडोस्पर्म डिवीजन क्या हो जाती है, स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। एंडोस्पर्म बन जाना चाहिए क्योंकि उसे खाना देना है। दूसरा, जब एम्ब्रियो डेवलप होता है तो ऐसा भी होता है कि एंडोस्पर्म पूरी तरीके से कंज्यूम हो जाए और कुछ Seed में कंज्यूम नहीं होता। तो हम क्या करते हैं, Seed दो तरीके का होता है, एक जिसमें एंडोस्पर्म कंज्यूम हो गया, अगर एंडोस्पर्म कंज्यूम हो जाता है तो ऐसे डाइकॉट के Seed होते हैं बेटा जिन्हें नॉन एंडोस्पर्मस कहते हैं या एक्स एल्ब्यूमिनस कहते हैं, आप समझना ध्यान से इसे। और अगर एंडोस्पर्म कंज्यूम नहीं होता, एंडोस्पर्म नॉट कंज्यूम, तो वो मेरे पास किसका Seed होता है, मोनोकोट का होता है।
और उसका एग्जाम्पल मेज, कोकोनट, आप समझ रहे हो, ये होगा। कैस्टर बेटा डाइकॉट है पर एंडोस्पर्मस होता है, इसमें बीन आ जाएगा, है ना, सोयाबीन बीन हो गया, ग्राउंडनट आ गया, पी आ गया, तो ये डाइकॉट होते हैं, ये नॉन एंडोस्पर्मस होते हैं। अब आपको ये समझना है कि एंडोस्पर्म डेवलप कैसे होता है, ध्यान से देखना बेटा। हमारे पास ये सेल है जिसको आपके, जिसने इसके न्यूक्लियस को आपने पीएन लिखा है और इस सेल का नाम पीईसी है। अब माइटोसिस करो, क्या करोगे? माइटोसिस। और माइटोसिस भी कौन सी कर रहे हो? Free nuclear. अपने दिमाग में याद रखना बेटा कि एम्ब्रियोसैक डेवलपमेंट और Endosperm Development वाली माइटोसिस फ्री न्यूक्लियर होती है। हमने फ्री न्यूक्लियर करी, खूब सारे ट्रिप्लॉइड न्यूक्लियस बना लिए, ठीक है। उसके बाद इसकी साइटोकाइनेसिस होती है। उसके बाद क्या होती है? साइटोकाइनेसिस होती है, ठीक है। क्या होती है? साइटोकाइनेसिस होती है। क्लियर है? तो हमने यहां पर क्या लिखा है बेटा? हमने यहां पे लिखा है primary endosperm cell, primary endosperm nucleus, mitosis, free nuclear, three N के न्यूक्लियस, साइटोकाइनेसिस हो गई हमारे पास। क्या हो गई? साइटोकाइनेसिस हो गई। क्लियर है ये चीज बेटा? साइटोकाइनेसिस हो गई। तो हमने यहां पर क्या लिखा है? हमने यहां पर लिखा है कि फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हम यहां दिखा रहे हैं, ठीक है। थ्री एन न्यूक्लियस है, फिर हमने यहां क्या कर दी, उसकी साइटोकाइनेसिस कर दी। क्लियर हो गई बात ये, यहां तक समझ में आ रहा है? अब आगे देखते हैं जरा, हमारे पास क्या होता है बेटा, साइटोकाइनेसिस उसके बाद होती है। आपके एनसीईआरटी ने क्या बताया? आपकी एनसीईआरटी ने बताया है कि जो कोकोनट होता है ना, कोकोनट, कोकोनट का जो वाटर है, पानी जो है, वो एक तरीके से फ्री न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है। ऐसा एंडोस्पर्म है जिसमें अभी फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हुई है, और जो उसका व्हाइट एडिबल पार्ट होता है, सफेद पार्ट जो खाया जाता है, वो सेलुलर एंडोस्पर्म होता है। <coughs> तो आपने दिमाग में याद रखना है कि जब एंडोस्पर्म की डेवलपमेंट होती है, पहले फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होती है, फिर जाकर क्या होती है, साइटोकाइनेसिस होती है। इतनी बात ध्यान रखनी है। और कोकोनट को लेकर डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ neet में कि ये क्या है एग्जैक्टली। अब मैं आपको बेटा Embryo Development दिखा रहा हूं कि कैसे होती है, ठीक है, <coughs> वो आपने देखना है। Embryo Development से पहले थोड़ा बहुत एंडोस्पर्म बन जाना चाहिए। Embryo Development के लिए हम वर्ड यूज करते हैं एम्ब्रियोजेनी। हम क्या वर्ड यूज करते हैं? एम्ब्रियोजेनी वर्ड यूज करते हैं Embryo Development के लिए, ठीक है। क्या वर्ड यूज करते हैं? एम्ब्रियोजेनी। अब जरा देखो मैं क्या क्या बता रहा हूं, ठीक है। एम्ब्रियोजेनी जो है Embryo Development का वर्ड है, ठीक है, क्लियर। <coughs> अब सुनना ध्यान से, आ, हम कैसे करते हैं बेटा, मेरे पास ये जाइगोट होता है, ध्यान से देखना इंपॉर्टेंट है ये। जाइगोट को जब मैं डिवाइड करता हूं, माइटोसिस करूंगा, तो एक छोटा सेल और एक बड़ा सेल बन जाता है, ठीक है। बड़े सेल को कहते हैं सस्पेंसर सेल और छोटे सेल को नाम देते हैं एम्ब्रियो सेल। अब ये जो सस्पेंसर सेल है इसकी माइटोसिस करके हम एक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसे सस्पेंसर कहते हैं इसे। ये क्या है? सस्पेंसर है, ठीक है, क्लियर। ये क्या है बेटा हमारे पास? सस्पेंसर है, जो किसकी माइटोसिस से बना है? माइटोसिस ऑफ सस्पेंसर सेल, उससे बनाया, ठीक। और यहां पर मेरे पास क्या है? दिस इज एम्ब्रियो सेल. आ रहा है समझ? इसे एम्ब्रियो सेल कह रहे हैं, ठीक, क्लियर। अब हम क्या करेंगे, इस एम्ब्रियो सेल को हम डिवाइड करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे, ठीक। एम्ब्रियो सेल को हमने डिवाइड करना है अब, ठीक है। अब ध्यान से सुनना मैं क्या कर रहा हूं बेटा। देखो हमारे पास क्या होता है, जिधर जाइगोट है इधर एंडोस्पर्म है। ये जो सस्पेंसर जैसा स्ट्रक्चर होता है ना, ये ये एम्ब्रियो को पुश करता है एंडोस्पर्म में खाना लेने के लिए। तो अब मैं इस एम्ब्रियो सेल को डिवाइड करूंगा, डिवीजन देखो कैसी होगी। मैं एक मान लो ये सेल है, एक बार ऐसे डिवाइड करता हूं, एक बार ऐसे डिवाइड करता हूं, चार सेल बन गए। फिर मैं ऐसे डिवाइड करूंगा तो आठ सेल बन जाएंगे। तो मैं क्या कर रहा हूं, जब इस एम्ब्रियो सेल को डिवाइड कर रहा हूं तो टोटल मेरे पास, आप ध्यान से देखना, टोटल मेरे पास क्या बन गए, ऐसे आठ सेल बन गए। ऐसे ऐसे मेरे पास कितने सेल बन गए, आठ, चार ऊपर चार नीचे, ऐसे इस तरीके से, ठीक है। इसको हम कहते हैं प्रो एम्ब्रियो। क्या नाम दे दिया इस स्टेज को? Pro embryo. इसमें और डिवीजन होती है, ये तो सस्पेंसर है, इसमें और डिवीजन होती है और सेल बनते हैं ऐसे, तो इसे हम नाम देते हैं ग्लोबुलर एम्ब्रियो। क्या नाम देंगे बेटा? Globular embryo. अब इस ग्लोबुलर एम्ब्रियो में हमारे पास जब डिवीजन होगी तो ऐसा कुछ बनने लगेगा, मतलब यहां और इधर ग्रोथ ज्यादा हो जाती है थोड़ी सी, तो इसे हम नाम देते हैं हार्ट शेप एम्ब्रियो।
heart shape embryo, और फिर फाइनली मेरे पास मैच्योर एम्ब्रियो बनता है। ये सस्पेंसर है और मैच्योर एम्ब्रियो ये कॉटलिडन है बेटा, दिस इज कॉटलिडन, ये कॉटलिडन है। तो ये मेरे पास क्या बन गया, मैच्योर एम्ब्रियो बन गया। तो आपको ये सीक्वेंस आ सकता है NEET में कि पहले एम्ब्रियो था मेरे पास, फिर उससे मतलब एम्ब्रियो सेल्स था, उससे pro embryo globular heart shape और मैच्योर एम्ब्रियो बना, किस तरीके से बना, ये सीक्वेंस आ सकता है NEET में डायरेक्ट। और एनसीईआरटी कहती है कि इनिशियल डेवलपमेंट मोनोकोट और डाइकोट की सेम होती है, मे बी ग्लोबुलर एम्ब्रियो तक initial development is similar in dicot and monocot, in dicot and monocot. ठीक है, क्लियर है। अब आ जाओ डाइकोट एम्ब्रियो, अब आ जाओ, हम लोग डाइकोट एम्ब्रियो की बात कर रहे हैं। ठीक है, डाइकोट एम्ब्रियो की बात कर रहे हैं, क्लियर। तो डाइकोट एम्ब्रियो क्या होता है, कैसा स्ट्रक्चर होता है, एक बार देख लेते हैं, और एनसीईआरटी में क्या दे रखा है ध्यान से देखना। डाइकोट एम्ब्रियो में ऐसा बनाते हैं, इस तरीके का बनाते हैं, जिसमें यहां ऐसे रूट कैप जैसा कुछ बनाते हैं, और ये कॉटलिडन है जो मैंने बनाया, ये हमारे पास क्या है, कॉटलिडन है, दिस इज कॉटलिडन। ठीक है, दिस इज कॉटलिडन, क्लियर। तो ये मेरे पास कॉटलिडन हो गया, ठीक है, ये आपको दिख रहा है कॉटलिडन है। और ये मेरे पास, ध्यान से सुनना, ये पूरा यहां पॉइंट लिख रहा हूं, ए से लेकर <coughs> ध्यान देना बेटा, इस पॉइंट ए से लेकर पॉइंट बी तक ये पूरा एम्ब्रियोनल एक्सिस होता है। इस पूरे को हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रियोनल एक्सिस। कहां से कहां तक, इस पॉइंट से लेकर यहां तक। अब देखो वो डेफिनेशंस जो आपको आनी चाहिए, सुनना ध्यान से, कौन सी डेफिनेशन आनी चाहिए। सबसे पहले हम वर्ड यूज करते हैं एपिको। देखो ये जो लाइन मैंने बनाई है ना, ये पॉइंट, इन पॉइंट को कहते हैं लेवल। यहां पर कॉटलिडन अटैच है, लेवल ऑफ कॉटलिडन, इसे हम कहते हैं लेवल ऑफ कॉटलिडन। अब देखो ये जो इतना पार्ट है जो लेवल ऑफ कॉटलिडन से ऊपर है, इतना पार्ट, दिस वन, इसको कलर करते हैं थोड़ा सा, दिस पार्ट जो लेवल ऑफ कॉटलिडन से ऊपर है उसको हम नाम देते हैं एपिकोटाइल। तो व्हाट इज एपिकोटाइल? एनसीईआरटी लिखती है part of embryonal axis above the level of cotyledon, above the level of cotyledon.
उसको एपिकोटाइल बोल दिया। अब इसकी जो टिप है, दिस टिप, टिप को हमने लिख दिया tip of epicotyl is plumule. तो टिप ऑफ एपिकोटाइल उसको हमने प्लूम्यूल लिख दिया बेटा, देख पा रहे हो, उसको प्लूम्यूल लिख दिया। Now this is, this is hypocotyl, इसको हमने हाइपोकोटाइल लिख दिया, और टिप ऑफ हाइपोकोटाइल उसको हमने रेडिकल लिख दिया, ठीक है, और ये रूट कैप है। तो ये डेफिनेशन आपको समझ आनी चाहिए बेटा कि मैं यहां से देखो, मैं इस तरीके से जो ये पार्ट लिख रहा हूं ना पूरा, ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है, तो यहां से लेकर यहां तक एम्ब्रियोनल एक्सिस है, तो इस पॉइंट को लेवल ऑफ कॉटिलिडन कह रहे हैं। तो ये एपिकोटाइल हो गया और ये पूरा हाइपोकोटाइल। एपिकोटाइल के टिप को प्लूम्यूल कह रहे हैं और इसके टिप को रेडिकल कह रहे हैं। इस तरीके से हमने किया इसे, ठीक है। अब आ जाओ, मान लो अगर मुझे मोनोकोट का एम्ब्रियो देखना हो तो मोनोकोट के एम्ब्रियो में भी ऐसे ही कुछ बनता है। देखो हम क्या करते हैं बेटा, ये ऐसे एम्ब्रियो, एम्ब्रियोनल एक्सिस लिखते हैं और इस तरीके से एक सिंगल कॉटिलिडन अटैच करते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे अटैच करते हैं, और ये कॉटिलिडन जो डेवलप नहीं करता ये उसका पार्ट होता है। देखो हम क्या लिखते हैं, this is cotyledon, single cotyledon होता है, ठीक है। इन सम ग्रासेस इसका नाम स्क्यूटेलम रखते हैं, it is known as scutellum. बेटा सारे मोनोकोट में नहीं, इसको नाम देते हैं स्क्यूटेलम। किसमें? सम ग्रासेस में, कुछ ग्रासेस में नाम देते हैं स्क्यूटेलम। ये मेरे पास एम्ब्रियो एक्सिस है, एम्ब्रियोनल एक्सिस पूरा, ये एपिकोटाइल हो गया, इसकी टिप को बोलेंगे प्लूम्यूल। अब प्लूम्यूल के ऊपर एक लीफ जैसा होलो स्ट्रक्चर है, उसे कोलियोप्टाइल कहते हैं। तो what is coleoptile? Hollow leaf like structure, leaf जैसा स्ट्रक्चर है, फोलियर लिखा हुआ है एनसीईआरटी ने, होलो फोलियर, फोलियर मतलब लीफ जैसा। <coughs> दिस इज हाइपोकोटाइल, हाइपोकोटाइल की टिप को रेडिकल बोल दिया और इसे मैंने कोलियोरीजा बोला बेटा। कोलियोरीजा क्या होता है? शीत होती है, शीत मतलब कवर, शीत जो कवर है, sheath like structure surrounding radicle, surrounding रेडिकल, जो रेडिकल को सराउंड कर रहा है उसको हमने क्या बोल दिया, कोलियोरीजा बोल दिया। आप समझ रहे हैं ध्यान से, उसको हमने क्या बोल दिया बेटा, कोलियोरीजा बोल दिया। तो ये चीज है आपके सामने, ठीक है, ये चीज है आपके सामने, कोलियोप्टाइल, कोलियोरीजा, ये आपको पता होना चाहिए। रूट कैप होगी, डेफिनेटली रूट कैप होती है। अच्छा, ये स्ट्रक्चर क्या है बेटा, ये जो मैंने बनाया है, असल में क्या होता है, मोनोकोट में दूसरा कॉटिलिडन डेवलप नहीं करता, उसे एपीब्लास्ट कहते हैं। एपीब्लास्ट होता है रेमिनेंट ऑफ कॉटिलिडन, मतलब कॉटिलिडन जो बच गया उसके बचे हुए पार्ट को हम क्या बोलते हैं, एपीब्लास्ट कहते हैं। क्लियर है, उसको हमने क्या बोल दिया, एपीब्लास्ट कह दिया। क्लियर। अब आ जाओ जरा Seed पे देख लेते हैं क्या डिस्कशन है हमारा। देखो बेटा, Seed हमारे पास फर्टिलाइज ओव्यूल होता है। Seed हमारे पास क्या होता है, फर्टिलाइज्ड ओव्यूल होता है, ठीक है। फट-, ओव्यूल के फर्टिलाइज होने पे हमारे पास Seed बनता है। Seed के अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें कि Seed में क्या-क्या चीज होती है, तो सबसे पहले मेरे पास Seed कोट होता है बेटा। Seed कोट किससे डेवलप करता है, डेवलप फ्रॉम इंटेग्यूमेंट, इंटेग्यूमेंट से आता है। उसके अलावा Seed में बेटा एम्ब्रियो होता है। एम्ब्रियो में दो पार्ट होते हैं, एक होता है एम्ब्रियोनल एक्सिस जो हमने बनाया जिसपे एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल बनाया, दूसरा हम लिखते हैं कॉटिलिडन, ठीक है, कॉटिलिडन। तीसरी चीज क्या होती है Seed में, एंडोस्पर्म में भी प्रेजेंट, हो भी सकता है नहीं भी, मे बी प्रेजेंट मतलब कंज्यूम नहीं हुआ तो होगा, मे बी प्रेजेंट, ठीक है, और वो एंडोस्पर्मस Seed होता है। कुछ Seed में, इन सम Seed, जैसे कि ब्लैक पेपर है, ये आएगा बेटा ऐसा क्वेश्चन, और शुगर बीट, इसमें न्यूसिलस रह जाता है, न्यूसिलस परसिस्टेंट होता है, परसिस्टेंट का मतलब हो गया रह गया, तो उसे पेरिस्पर्म कहते हैं। मतलब क्या होता है बेटा, परसिस्टेंट का मतलब होता है कि वो खर्च नहीं हुआ था पूरी तरीके से, रह गया था, इसलिए उसको हम क्या नाम देते हैं, क्या नाम देते हैं, पेरिस्पर्म। तो बचे हुए न्यूसिलस को हम पेरिस्पर्म कहते हैं। पेरी का मतलब सराउंडिंग, स्पर्म मतलब Seed, Seed में कुछ लेयर्स में सराउंडिंग साइड में होता है, तो इस तरह वजह से। अब आओ जरा, जब Seed की डेवलपमेंट होती है, ध्यान से सुनना बेटा, तो उसमें क्या होता है, एक तो एम्ब्रियो डेवलप करता है, एम्ब्रियो डेवलप करके रेस्टिंग स्टेज में चला जाता है, गोज इनटू डॉर्मेंसी, और उसमें जो पानी का कंटेंट होता है, वाटर का कंटेंट वो कितना आ जाता है? टेन टू फिफ्टीन परसेंट, दस से पंद्रह परसेंट आ जाता है। आप समझ रहे हैं? <coughs> पानी का जो कंटेंट है वो दस से पंद्रह परसेंट आएगा हमारे पास, ठीक है, दस से पंद्रह परसेंट आएगा पानी का कंटेंट, क्लियर है, वो आ जाएगा। तो यहां पर आपको समझ में आना चाहिए कि Seed की डेवलपमेंट मतलब कैसे हो रही है, कि पानी का कंटेंट कम कर देंगे और Seed में डॉर्मेंसी मिटा आ जाती है। डॉर्मेंसी मतलब जर्मिनेट ना कर सके। <coughs> अब सुन लो ध्यान से, आपकी एनसीईआरटी में एक पिंक कलर का Seed बनाया है, वो अनियन का Seed है, वो मोनोकोट है पर उसमें कॉटलिडन लिखा है। और एक मेज का ब्राउन कलर का Seed है, वहां स्क्यूटेलम लिख रहा है। तो scutellum is word for cotyledon, लेकिन सम ग्रासेस लाइक मेज, याद रहेगी बात। आगे चलो, देखो Seed क्या देता है बेटा, एक तो ये वेरिएशन देता है, ठीक है, क्योंकि प्रोडक्ट है। दूसरा Seed कोट प्रोटेक्शन देता है। तीसरा क्या होता है बेटा, हमारे पास Seed जर्मिनेशन वाटर डिपेंड है, तो जिससे पानी को खोज लेता है ये। Seed जर्मिनेशन किस पे डिपेंड है? वाटर डिपेंडेंट है। उसके अलावा एनसीईआरटी ने एक बात लिखी है कि डिहाइड्रेशन और डॉर्मेंसी ये एग्रीकल्चर का बेसिस है कि Seed ड्राई होता है और उसको स्टोर कर सकते हैं। डॉर्मेंसी जो है due to which seed can be store, जिसकी वजह से Seed को स्टोर कर सकते हैं। और ये एक तरीके से बेसिस है एग्रीकल्चर का, बेसिस ऑफ एग्रीकल्चर। आ रही है समझ बात बेटा? ये बेसिस है किसका? एग्रीकल्चर का। अब Seed में बच्चे हमारे पास एक टॉपिक दे रखा है जिसमें वायबिलिटी ऑफ Seed दे रखी है। वायबिलिटी ऑफ Seed का मतलब ये हुआ कि Seed कितने लंबे समय तक, आप समझो ध्यान से, जर्मिनेट कर सकता है। कुछ Seed की लॉन्ग वायबिलिटी, उसमें दो प्लांट दे रखे हैं, एक दे रखा है फिनिक्स डेक्टाइलीफेरा, वो 2000 ईयर के बाद जर्मिनेट किया था, और एक दे रखा है बेटा ल्यूपाइनस आर्कटिकस। ल्यूपाइनस आर्कटिकस जो था प्लांट है बेटा, जो आर्कटिक टुंड्रा से मिला था, और ये कहां मिला था? डेड सी से। दोनों कंडीशन ऐसी है कि Seed को पानी नहीं मिला होगा, तो ये आर्कटिक टुंड्रा से मिला था, ठीक है, और ये 10,000 ईयर के बाद जर्मिनेट किया है, जर्मिनेट करके फ्लावर किया है। तो कुछ Seed ऐसे होते हैं जिनके दोनों के एग्जाम्पल याद करने हैं आपने बिल्कुल ध्यान से, ईयर के साथ, जिनकी बड़ी लॉन्ग वायबिलिटी है। ऐसे ही बेटा मेरे पास नंबर ऑफ Seed, कुछ प्लांट ऐसे हैं जिनमें बड़े सारे सीड्स होते हैं, large number of tiny seeds होते हैं, Large number of tiny seeds होते हैं। इनके नाम दे रखे हैं एनसीईआरटी ने, सेकंड लास्ट पेज पे ध्यान रखना। एक है ओरोबैंकी, ओरोबैंकी पैरासिटिक प्लांट है, स्ट्रिगा पैरासिटिक प्लांट है, ठीक है। फीकस बेटा क्या होता है, बरगद को बोलते हैं, पीपल को, और ऑर्किड, इनके अंदर हजारों Seed होते हैं छोटे छोटे, ठीक है। इसके डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि which of the following is an example of large number of tiny seeds, ठीक है। अब मान लो हम Fruit को डिस्कस कर रहे हैं, देखो क्या है हमारे पास। Fruit क्या होता है बेटा, राइपेंड ओवरी होती है। क्या होती है हमारे पास, राइपेंड ओवरी। Fruit की पहले हम तीन टाइप पढ़ते हैं। एक पढ़ते हैं हम ट्रू Fruit. अच्छा, Fruit की जो वॉल होती है उसे पेरिकार्प कहते हैं बेटा। Fruit की जो वॉल होती है उसे हम क्या कहते हैं, पेरिकार्प कहते हैं, ठीक है। तो एक होता है ट्रू Fruit. ट्रू Fruit किससे डेवलप करता है, डेवलप फ्रॉम ओवरी। जो किससे डेवलप करे, ओवरी से, तो उसे हम ट्रू Fruit कहते हैं। एक होता है फॉल्स Fruit, जिसे हम सूडोकार्प कहते हैं बेटा। क्या बोलते हैं, सूडोकार्प। और ये किससे डेवलप करता है फॉल्स Fruit, ध्यान से सुनना बच्चे, फॉल्स Fruit <coughs> थैलेमस से, मतलब इसमें थैलेमस भी इन्वॉल्व हो जाएगा। और आपकी एनसीईआरटी में इसके जो एग्जाम्पल लिखे हैं वो लिखा है एग्जाम्पल कैश्यू, स्ट्रॉबेरी, ठीक है, कैश्यू, स्ट्रॉबेरी, ठीक है, और एप्पल। ये तीन एग्जाम्पल लिखे हैं किसके बेटा हमारे पास, फॉल्स Fruit के। फिर एक होता है parthenocarpic Fruit. Parthenocarpic Fruit seedless Fruit होता है बेटा, सीडलेस Fruit होता है, इसमें Seed ही नहीं बनते। इसका एग्जाम्पल बनाना और टोमेटो है, बनाना मेनली याद रखना। तो एक क्लासिफिकेशन तो ये है टाइप ऑफ Fruit की। एक और क्लासिफिकेशन होती है हमारे पास टाइप ऑफ Fruit की, उसको देखो हम कैसे लिखते हैं। हम लिखते हैं बेटा, हम लिखते हैं कि जो Fruit है हमारे पास, हम लिखते हैं सिंपल Fruit. सिंपल Fruit किससे डेवलप करता है, देखना ध्यान से। ये आपने कार्पल बनाया ऐसे, एक से ज्यादा कार्पल और फ्यूज हो तो मतलब मल्टी कार्पलरी एपोकार्पस से, एक से ज्यादा कार्पल हो एंड सॉरी सिनकार्पस हो, उससे जो Fruit बनते हैं वो सिंपल Fruit होते हैं। उसके अलावा मेरे पास दो टाइप और होती है। एक Fruit होता है बेटा एग्रीगेट Fruit, इसकी डेफिनेशन आ जाती है, और एक होता है कंपोजिट Fruit. फर्क देखना दोनों में बहुत ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये।
एग्रीगेट Fruit क्या होता है बेटा? <coughs> एग्रीगेट Fruit क्या होता है हमारे पास, ये देखें, <coughs> एक से ज्यादा कार्पल हैं पर आपस में फ्री हैं, मल्टी कार्पलरी एपोकार्पस से। अगर आपसे पूछा जाए माइसीलिया किसमें आएगा, आप कहोगे एग्रीगेट में, मल्टी कार्पलरी एपोकार्पस से। ये डेफिनेशन आई हुई है NEET में। इसका एग्जाम्पल है बेटा, एक तो स्ट्रॉबेरी है और कस्टर्ड एप्पल। कस्टर्ड एप्पल आपने देखा होगा, वो आ जाएगा इसमें, ठीक। कंपोजिट Fruit में क्या होगा, पूरा का पूरा inflorescence. What is inflorescence? Flowers का ग्रुप, वो Fruit बना देता है, गिव Fruit. एग्जाम्पल जैसे कि आपने बेटा वो देखा हुआ, जैक फ्रूट देखा है, पाइनएप्पल देखा है, ये सब इसी में आते हैं, या मलबरी। इसमें क्या होता है, पूरा का पूरा फ्लावर का ग्रुप से एक Fruit बन जाता है। अब ये <coughs> ऐसे मैंने लिखा, सिंपल Fruit में बेटा दो टाइप होती है, एक होते हैं ड्राई Fruit। ड्राई Fruit क्या होता है, आपको एक चीज समझनी है, जैसे Fruit की वॉल है जिसे पेरिकार्प कहते हो आप, अगर पेरिकार्प लेयर्स में डिवाइड नहीं होती, असल में क्या होता है, पेरिकार्प भी तीन लेयर में डिवाइड हो जाती है, एपिकार्प, मीजोकार्प, एंडोकार्प। तो अगर pericarp not divisible into layer तो उसे ड्राई Fruit कहते हैं। ये वो ड्राई Fruit नहीं है बेटा जो घर में खाते हो, नॉट डिविजिबल इनटू लेयर। इसमें मेरे पास एग्जाम्पल आता है मस्टर्ड वगैरह, <coughs> मस्टर्ड पी आप देखो ना, वो आएगा ना। What is fleshy Fruit? Fleshy में क्या होता है बेटा, पेरिकार्प लेयर्स में आ जाती है और वो खाई जाती है, पेरिकार्प लेयर में आ जाती है, कम इनटू लेयर, और वो एडिबल होती है। एंड क्या होगी, एडिबल होगी। <coughs> जैसे कि मान लो मैंगो है, मैंगो में मीजोकार्प एडिबल है, आप समझ रहे हैं, ठीक है, क्लियर। गुआवा हो गया। तो इन ऐसे Fruit को कहते हैं फ्लैशी Fruit, जिसमें पेरिकार्प तीन लेयर में आ जाती है, तीनों लेयर या कोई लेयर खाई जाती है, उसे फ्लैशी Fruit कहते हैं। क्लियर। तो ये टाइप ऑफ Fruit की एक और क्लासिफिकेशन आप एनसीईआरटी से चेक करेंगे, आपको बनने लगेगा। अब एक टॉपिक है बेटा जिससे क्वेश्चंस आते हैं अक्सर, और वो है एपोमिक्सिस। ध्यान से सुनना, मैं आपको समझा रहा हूं। देखो हम क्या करते हैं, हम ये समझते हैं कि जो एपोमिक्सिस वर्ड का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, ध्यान से समझना। हमारे पास क्या होता है, पार्थेनोकार्पी में Seed नहीं बनता बेटा, ध्यान रखना, पार्थेनोकार्पी जो है उसमें Seed नहीं है, इसका मतलब नो रिप्रोडक्शन लिख रहा हूं मैं। एपोमिक्सिस क्या है? एक ऐसी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है जिसमें Seed बन जाता है। तो एपोमिक्सिस क्या होगा हमारे पास, क्या होगी? Seed डेवलपमेंट होगी विदाउट Fertilisation. Seed डेवलपमेंट होती है विदाउट Fertilisation. विदाउट Fertilisation हमारे पास Seed डेवलपमेंट हो जाती है। कैसे देखो, मान लो मैंने ये ओव्यूल बना दिया, इस तरीके से ओव्यूल बना दिया। आपको पता है कि ये जो एम्ब्रियो सैक है, इस एम्ब्रियो सैक में जाइगोट बनता है, उससे जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है ना। लेकिन अगर मेरे पास ये सेल जो न्यूसिलस का है, अगर न्यूसिलस का डिप्लॉइड सेल माइटोसिस से एम्ब्रियो बना दे डायरेक्टली, तो ओव्यूल Seed बन जाएगा, ओव्यूल डेवलप इनटू Seed. तो इसका मतलब एक तरीके से एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुई, डिप्लॉइड सेल से डायरेक्टली मैंने Seed बना दिया। तो इसका मतलब ये हुआ कि in apomixis, in apomixis some diploid cells can develop into, can develop into embryo. वो किसमें डेवलप कर जाएंगे? एम्ब्रियो में डेवलप कर जाएंगे, जिसे आप एपोमिक्सिस कह रहे हो, ठीक है। एंड ओव्यूल किसमें डेवलप कर जाएगा? Develop into seed. आपकी एनसीईआरटी जब एग्जांपल दे रही है तो देखो क्या क्या दे रही है। कह रही है कुछ ग्रासेस में ऐसा होता है, ठीक है, एस्ट्रासियाई सनफ्लावर की फैमिली है, वहां ऐसा होता है। और न्यूसिलस के थ्रू, न्यूसिलर के जो सेल हैं वो एपोमिक्सिस किसमें शो करते हैं? शो करते हैं मैंगो में, मैंगो और सिट्रस। What is apomixis? किसी तरीके का एक डिप्लॉइड सेल, चाहे न्यूसिलस का हो चाहे इंटेग्यूमेंट का हो, अगर वो माइटोसिस से एम्ब्रियो बना ले तो एक तरीके से Seed बन रहा है, हमारे पास एक तरीके की कॉपी हो रही है, इसे हम एपोमिक्सिस कह रहे हैं। समझ रहे हैं आप इस चीज को, एपोमिक्सिस कह रहे हैं। अब कई बार क्या होता है बेटा, जो ऑरेंज वगैरह होता है, देखो मान लो मेरे पास, ध्यान से देखना, ये ओव्यूल है, यहां पर जाइगोट से एक एम्ब्रियो बन जाए, ठीक है, और एपोमिक्सिस से न्यूसिलस से एम्ब्रियो बन जाए, तो इसका मतलब यह हुआ कि एक Seed के अंदर मोर देन वन एम्ब्रियो हो गया। ऐसा ऑरेंज में होता है या सिट्रस में मोर देन वन एम्ब्रियो, इसे पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। हो सकता है न्यूसिलस अलग से अलग अलग सेल से दस एम्ब्रियो बन जाए। तो पॉलीएम्ब्रियोनी का मतलब यह हो गया कि सिंगल Seed में मेरे पास मोर देन वन एम्ब्रियो है। और इसका एग्जाम्पल बेटा एनसीईआरटी ने बोला है कि आपने ऑरेंज का जो Seed लिया, उस ऑरेंज के Seed को स्क्वीज किया, स्क्वीज किया तो उसमें से मेरे पास क्या निकले, एम्ब्रियो निकलते हैं। ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, पॉलीएम्ब्रियोनी बोलते हैं। ठीक है, क्लियर। और एपोमिक्सिस को आप कहां यूज कर सकते हो, Hybrid Seed में। सुन लो ध्यान से, Hybrid Seed कॉस्टली होते हैं और every time farmer need to purchase new seed, need to purchase new seed. Reason क्या है कि जो Hybrid Seed है उसको जब ग्रो करते हैं तो मुझे क्रॉप तो बढ़िया मिलती है, पर जो उसके Seed है उसमें नॉट हैव सेम फीचर, उसको ग्रो नहीं कर सकते। मुझे क्रॉप तो बढ़िया मिल जाती है इसमें, तो हम क्या करेंगे, Hybrid Seed की एपोमिक्सिस करेंगे और एपोमिक्सिस से जो Seed बनाएंगे इट इज जेनेटिकली सिमिलर, क्योंकि एक तरीके का ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। आपको समझ आ रही है बेटा? तो ये जेनेटिकली सिमिलर होंगे, तो मुझे हर बार नए Seed परचेज नहीं करने पड़ेंगे और फार्मर की कॉस्ट कम होगी एग्रीकल्चर पे, क्योंकि जो Hybrid Seed होते हैं उनके साथ दिक्कत ये होती है कि आप उनको एक बार उगा लो, ग्रो कर लो, दोबारा से जब आप उसको ग्रो नहीं कर सकते, क्योंकि फिर आपको परचेज ही करना पड़ता है वो फीचर के लिए। ठीक है, क्लियर है? तो ये आपका फिनिश करते हैं टॉपिक। तो आप एपोमिक्सिस से Seed बना सकते हो, ठीक है। हाँ, कौन बनाएगा, गवर्नमेंट बना सकती है, आप थोड़ी बनाओगे, ठीक है, क्लियर। और तो उससे कॉस्ट कम हो जाएगी एग्रीकल्चर पे, ठीक है बेटा। तो ये चैप्टर फिनिश होता है एनसीईआरटी से पढ़ना, और मैं फिर बोल रहा हूँ एपोमिक्सिस वाला ध्यान से पढ़ना, उसमें न्यूसिलस लिखा लास्ट लाइन टॉपिक की, ध्यान से देखना उसे, है ना, ठीक है। चलिए ठीक है बेटा, थैंक यू सो मच।